भगवत गीता साक्षाद भगवान की वानी है। यह अर्जुन और भगवान श्री कृष्ण के बीच में हुआ दैवी समवाद है। यह समवाद आज से पांच हजार वर्षपूर कुरुछेत नामकिस्थान पर हुआ। भगवत गीता में जीवन के सभी महत्वपून प्रश्णों का उत्तर है। जैसे हम कौन हैं? भगवान कौन हैं? हमें कश्ट क्यों होते हैं? क्या पुनर जन्म होता है? क्या न्य ग्रहों पर जीवन है? हम कैसे इस जन्म और अगले जन्म में सुखी रह सकते हैं? हम कैसे भगवत धाम को जा सकते हैं? कोई पूछ सकता है कि कुरुछेत्र में हुए महान युद्ध जिसके दौरान भगवत गीता कही गई, उसका कारण क्या था? पांच हजार वर्ष पहले विचित्र वीरिय नामत एक महान राजा का देहान्त हो गया, क्योंकि उसका बड़ा पुत्य धुत्राष्ट जन्म से अंगदा होने के कारण राज्य भार समभालने में असमर्थ था, हता उसके छोटे भाई पांडु ने राज्य सिंहासन समभाल लेकिन पांडव ही बालक ही थे, अता धितराष्ट ने स्वयम राज्य भार समभाला, धितराष्ट के सो पुत्र थे जो कौरों के नाम से जाने जाते थे, जब पांडव बड़े होकर राज्य समभाले लायक हुए, तो वे संपून राज्य नहीं लेना चाहते थे, हालाकि वो उनका नियम संगत अधिकार था। वे राज्ये को अपने चचेरे भाईयों के साथ पाटना चाहते थे। और इस प्रकार राज्ये को पांडवों और कौरों के बीच बाट दिया गया। लेकिन कौरों में जेश्ट दुर्योधन अपने भाग से संतुष्ट न था। वो संपूर्ण राज्ये को सोयम ही भोगना चाहता सा। उसने पांडवों को मारने के लिए कई शड़यन सुरचे लेकिन वो असफल रहा। फिर उसने नियुम के विरुद्ध संपूर्ण राज्ये को हड़क लिया और पांडवों को राज्ये से निश्कासित कर दिया। पांडवों ने फिर पांच गाउं की मानग किया। दुर्योधन ने उत्तर दिया, पाँच गाव तो दूर, वो सुई की नौक के बराबर भी जमीन नहीं दे सकता भगवान श्री कृष्णी ने जमीन के इस जगड़े को शान्तिकून एवं अहिंसात्मक तरीके से सुल्जाने का प्रस्ताव रखा लेकिन दुर्योधन ने ये प्रस्ताव को अस्विकार करते हुए पान्व के प्रती युद्ध की घोष्णा कर दी और इस प्रकार महा भारत का महान युद्ध अवश्यन भावी हो गया युद्ध की तयारी में अर्जुन और दुर्योधन दोनों ही भगवान शिक्रिष्ण के पाद सहायता मांगने गए भगवान शिक्रिष्ण उनकी मदद मांगने को आए किसी भी व्यक्ति को नहीं ठुकराते थे चाहे वे सज्जन हो या दुर्जन भगवान शिक्रिष्ण ने अपनी संपून सेना को एक और तथा स्वयम को मांगदर्शक के रूप में दूसरी और देने का पस्ताव रखा दुर्योधन ने भगवान शिक्रिष्ण की सेना को चुना जबकि अर्जुन भगवान को मागदर्शक के रूप में प्राप्त करने को उस्सुख था इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के मागदर्शक तथा सार्थी बने युद्धिस्थल में अर्जुन एक दुविधा में पड़ गया कि वह अपने अधिकारों के लिए लड़े जिसके लिए आवशक था अपने ही स्वजनों का वद्ध या युद्ध भूमिल से पलायन कर दुष्ट दुर्योधन को राज्य पर शासन करने दे अर्जुन अपने को इस दुविधा से बाहर निकालने में असमर्थ पाकर भगवान शी कृष्ण की शरण लेता है शर्णागत आये अपने मित्रेवं भक्त अर्जुन को भगवान शिक्रिष्णी भगवत गीता के दिव्योग देश द्वारा इस दुविधा से उबारते हैं और शिमत भगवत गीता के माध्यम से अर्जुन के ही समान अपनी शरण में आये सभी भक्तों का मार्ग प्रशस्त करते हैं भगवत गीता दिव्य साहित्य है जिसको ध्यान कूर्वक पढ़ना चाहिए गीता शास्त्रमिदंपुन्यम यहाँ पठेत प्रयतः कुमान यदि कोई भगवत गीता के उगदेशों का पालन करे तो वह जीवन के दुखों तथा चिन्ताओं से मुक्त हो सकता है भय शोकाद वर्जित है वह इस जीवन में सारे भय से मुक्त हो जाएगा और उसका अगला जीवन आध्यात्मिक होगा गीता अध्यन शीलस प्राणायाम परस्त च नईवसंति ही पापानी पूर्व जन्म कृतानी च यदि कोई भगवत गीता को निष्ठा तथा गंभीरता के साथ पढ़ता है तो भगवान की कृपा से उसके सारे पूरु दुष्कर्मों के फलों का उस पर कोई प्रभाव नहीं पढ़ता मलिने मोचनम कुंसाम जलस्नानम दिने दिने सक्त्रत गीता अम्रतस्नानम संसारमलम नाशनम मनुष्य जल में स्नान करके नित्य अपने को स्वच्छ कर सकता है लेकिन यदि कोई भगवत गीता रूपी पवित्र गंगा जल में एक बार भी स्नान कर ले तो वह भवसागर की मलिन्ता से सदावदा के लिए मुक्त हो जाता है गीता सुगीता कर्तव्या किमन्य शास्त्र विस्तरई या स्वयं पद्मनाभस्य मुक्ध पद्माद निस्ता चुँकि भगवत गीता भगवान के मुक्ष से निकली है अतेव किसी को अन्य वेदिक साहित्य पढ़ने की आवशक्ता नहीं रहती उसे केवल भगवत गीता का ही ध्यान पूर्वक तथा मनोयोग से श्रवन तथा पठन करना चाहिए वर्तमान यूग में लोग सांसारी कार्यों में इतने व्यस्त हैं कि उनके लिए समस्त वैदिक साहित्य का अध्यन कर पाना संभव नहीं रह गया है परुंतु इसकी आवशक्ता भी नहीं है केवल एक पुस्तक भगवत गीता ही पर्याप्त है क्योंकि यह समस्त वैदिक ग्रंथों का सार है और इसका प्रवचन भगवान ने किया है भारतामरत सर्वस्वं विष्णू वक्राद निस्टम गीता गंगो दकम पीत्वा पुनर जन्मन विद्यते जो गंगा जल पीता है उसे मुक्ती मिलती है अते उसके लिए क्या कहा जाए जो भगवत गीता का अमरित पान करता हो सर्वो पनीशदो गावो दुगधा गोपाल नंदनहा पार्थो वत्सह सुधिर भोगता दुगदम गीता मृतम महत यह गीतो पनीशद भगवत गीता जो समस्त उपनीशदों का सार है गाए के तुल्य है और ग्वाल बाल के रूप में विख्याद भगवान प्रिश्न इस गाए को दो रहे है अर्जुन बच्छडे के समान है और सारे विद्वान तता शुद्भग भगवत गीता के अमरित में दूद का पान करने वाले है एकम शाप्तम देव की पुत्र गीतम एको देवो नामानी यानी कर्मा प्यकम तस्य देवस्य सेवा आज के युग में लोग एक शाप्त एक इश्वर एक धर्म तथा एक व्रति के लिए अत्यंत उत्सुख हैं अतयव एकम शाप्त्रम देव की पुत्र गीतम केवल एक शाप्त्र भगवत गीता हो जो सारे विश्व के सारे विश्व के लिए एक इश्वर हो श्री कृष्ण एको मंत्रस्य तस्य नामानी यानी और एक मंत्र एक प्रार्थन हो उनके नाम का कीर्थन हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे कर्मा प्यकम तस्य देवस्य सेव और केवल एक ही कारे हो भगवान की सेवा अध्याए एक कुरुच्छेत्र के युद्धिस्थल में सैन्य निरिक्षन धितराश ने कहा हे संजय धर्मभूमी कुरुच्छेत्र में युद्धि की इच्छा से इकत्र हुए मेरे तथा पांडु के पुत्रों ने क्या किया बचना देखकर राजा दुर्योधन अपने गुरु के पास गया और उसने ये शब्द कहे ये आचारे पांडु पुत्रों की विशाल सेना को देखें जिसे आपके बुधिमान शिश्य दुरुपत के पुत्र ने इतने कौशल से व्यवस्थित किया है इस सेना में भीम तथा अरजुन के समान युद्ध करने वाले अनेक वीर धनुर्धर हैं यथा महारती युद्धान विराठ तथा दुरुपत्ध। इनके साथ ही धृष्ट केतु, चेकितान, काशिराज, पुरुजित, कुंतिभोर तथा शैब्वे जैसे महान शक्तिशाली युद्धा भी हैं पराक्रण युद्धामन्यु, अत्यम्त शक्तिशाली उत्त मौजा, सुभद्ध्रा का पुत्र तथा द्रौपती के पुत्र ये सभी महारती हैं किन्तु हे ब्रामन्श्रिष्ट, आपकी सूचना के लिए मैं अपनी सेना के उन नायकों के विशे में बताना चाहूंगा जो मेरी सेना को संचालित करने में विशेश रूप से निपुण हैं मेरी सेना में स्वयम आप, भीश्म, कर्ण, खिपाचारे, अश्वतामा, विकर्ण तथा सोमदत का पुत्र भुरी श्रवादी हैं जो युद्ध में सदैव विजई रहे हैं ऐसे अनेक वीर भी हैं जो मेरे लिए अपना जीवन त्या करने के लिए उद्ध हैं वे विविद्ध प्रकार के हतियारों से सुसज्जित हैं और युद्ध विद्या में निपुण हैं हमारी शक्ती अपरी मेय हैं और हम सब पितामें द्वारा भली भाती संरक्षित हैं जबकि पान्डों की शक्ती भीम द्वारा भली भाती संदक्षित होकर भी सीमित है। अतेई सेन्य व्यू में अपने अपने मौचों पर खड़े रहकर आप सभी भीश्व पितामे को पूरी-पूरी सहयता दें। तब कुरुवंश के वयोगद परंप्रतापी एवं व्यूर्द पितामे ने सिंग गर्जन किसी ध्वनी करने वाले अपने शंक को उच्चु स्वर में बजाया जिससे दुर्योधन को हर्श हुआ। सत्पष्चात शंक नगाडे बिगुल तुरही तता सिंग सहसा एक साथ बजुठे। वह समवेद स्वरत्यंत कोला हल्कून था। दूसरी ओर से शुयत घोणों द्वारा खीचे जाने वाले विशाल रत पर आतीन कृष्चन तथा अर्जुन ने अपने अपने दिव्य शंक बजाया। भगवान कृष्चन ने अपना पांच जन्य शंक बजाया। अर्जुन ने देवदत शंक तथा अतिभावजी एवं अतिमानवीय कार्य करने वाले भीम ने पौंडर नामक भैंकर शंक बजाया। ये राजन कुन्ति पुत्र राजा युधिष्ट ने अपना अनंत विजय नामक शंक बजाया। तथा नकुल और सहदेव ने सुखोष एवं मनी पुषपक शंक बजाया। महान धनुर्धर काशी राज, परम योद्धा शिखंडी, द्रिश्ट द्युम, विराठ, अजे सात्यकी, दुरुपद, द्रौपदी के पुत्र तथा सुबद्रा के महा बाहु पुत्र आदी सबों ने अपने अपने शंक बजाया। इन विभिन्य शंकों की धनी कोलाहल पूम बन ले, जो आकाश तथा प्रत्वी को शबदाय मान करती हुई, तितुराष्ट के पुत्रों के हिदय को विदीर्ण करने लगी। उस समय हनुमान से अंकित ध्वजा लगे रथ पर आसीन पांडु पुत्र अर्जुन अपना धनुष उठा कर तीर चलाने के लिए उद्दित हुआ, हे राजन, तितुराष्ट के पुत्रों को विउह में खड़ा देखकर, अर्जुन ने श्री कृष्ण से ये वचन कहे। अर्जुन ने कहा, हे अच्छुत, क्रिपा करके मेरा रथ दोनों से नाओं के बीच ले चलें, जिससे मैं यहां उपत्ति युद्ध की अबिलाशा रखने वालों को, और शस्त्रों की इस महान परिक्षा में, जिन से मुझे संघर्ष करना है, उन्हें देख सकूं। मुझे उन लोगों को देखने दीजिये, जो यहां पर धत्राश्ट के दुर्भुद्धी पुत्र दुर्योधन को प्रसंद करने की इच्छा से लड़ने के लिए आए हुए हैं। संजय ने कहा, हे भरतवशी, अर्जुन द्वारा इस प्रकार संबोधित किये जाने पर, भगवान कृष्ण ने दोनों दलों के बीच में उस उत्तम रत को लाकर खड़ा कर दिया। भीश, द्रोन तथा विश्व भर के अन्य समस्त राजाओं के सामने भगवान ने कहा, कि हे पार्थ, यहां पर एकत्र सारे कुरुओं को देखो। अर्जुन ने वहां पर दोनों पक्षों की सेनाओं के मध्य में अपने चाचाताऊओं, पितामःं, गुरुओं, मामाओं, भाईयों, पुत्रों, पौत्रों, मित्रों, ससुरों और शुबचिंतकों को भी देखा। जब कुंति पुत्र अर्जुन ने मित्रों तता संबंधियों की इन विभिन श्रेडियों को देखा, तो वह करुणा से अभिभूत हो गया और इस प्रकार बोला। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, इस प्रकार युद्ध की छारखने वाले अपने मित्रों तता संबंधियों को अपने समक्ष उपस्ते तेक कर मेरे शरीर के अंग कांप रहे हैं और मेरा मुक सूखा जा रहा है, मेरा सारा शरीर कांप रहा है, मेरे रोंगते खड़े हो रह हैं, मेरा गांडी धंश मेरे हाथ से सरक रहा है, और मेरी तवचा जल रही है, मैं यहाँ और दिखड़ा रहने में असमर्त हूँ, मैं अपने को भूल रहा हूँ, और मेरा सिर चक्रा रहा है, हे कृष्ण, मुझे तो केवल अमंगल के कारण दिख रहे हैं, हे कृष्ण, इ मैं उससे किसी प्रकार की विजय, राज्य या सुख की इच्छा रखता हूँ, हे गोविंद, हमें राज्य, सुख, अथ्वाइस जीवन से क्या लाब, क्योंकि जिन सारे लोगों के लिए हम उन्हें चाहते हैं, वे ही इस युद्ध भूमी में खड़े हैं, हे मदुसुद जब गुरुजन, पित्रगण, पुत्रगण, पितामह, मामा, ससुर, पौत्रगण, साले, तथा अन्य सारे संबंधी, अपना अपना धन एवं प्राण देने के लिए ततपर हैं, और मेरे समक्ष खड़े हैं, तो फिर मैं इन सब को क्यो मारना चाहूंगा, भले ही वे भला धृत्राष्ट्र के पुत्रों को मारकर हमें कौन सी प्रसंदता मिलेगी, यदि हम ऐसे आतताईयों का वद करते हैं, तो हम पर पाप चड़ेगा, अतहिये उचित नहीं होगा, कि हम धृत्राष्ट्र के पुत्रों तथा उनके मित्रों का वद करें, हे लक्ष्मी पति इस से हमें क्या लाब होगा, और अपने ही कुटंबियों को मारकर हम किस प्रकार सुखी हो सकते हैं, हे जनार्दन, यद्यपी लोग से अभिभूत चित्त वाले ये लोग, अपने परिवार को मारने या अपने मित्रों से द्रोह करने में कोई दोश नहीं देखते, किन्तु हम लोग, जो परिवार के विनष्ट करने में अपरात देख सकते हैं, ऐसे पाप कर्मों में क्यों प्रवृत्त हों? कुल का नाश होने पर सनातन कुल परमपरा नश्ट हो जाती है, और इस तरह शेश कुल भी अधर्म में प्रवृत्त हो जाता है। अवांचित संतानों की व्रद्धी से, निश्चही परिवार के लिए तथा परिवारिक परमपरा को विनष्ट करने वालों के लिए नार किये जीवन उत्पन होता है। कल्यान कारे विनष्ट हो जाते हैं। ये प्रजापालक कृष्ण मैंने गुरु परमपरा से सुना है कि जो लोग कुल धर्म का विनाश करते हैं, वे सदैव नरक में वास करते हैं। ओहो, कितने आश्चर्र की बात है कि हम सब जगन्य पाप कर्म करने के लिए उद्दित हो रहे हैं। राज्य सुक भोगने की इच्छा से प्यरित होकर हम अपने ही संबंधियों को मारने पर तुले हैं। यदि शस्त धारी धृत्राश्ट के पुत्र मुझ निहत्ते थतारण भूमी में प्रतिरोध न करने वाले को मारें, तो यह मेरे लिए श्रयस कर होगा। संजय ने कहा, युद्ध भूमी में इस प्रकार कहकर अर्जुन ने अपना धनुष्ट था बान एक और रख दिया और शोक संतप्त चित्त से रत के आसन पर बैठ गया। अध्याय दो, गीता का सार संजय ने कहा, करुणा से व्याप, शोक युक्त, अश्रुपूरित नेत्रवाले अर्जुन को देखकर, मधुसुदन कृष्ण ने ये शब्द कहे। श्री भगवान ने कहा, हे अर्जुन, तुम्हारे मन में यह कलमश आया कैसे। यह उस मनुष्य के लिए तनुप्पी अनुकूल नहीं है, जो जीवन के मूल्य को जानता हो, इस से उच लोग की नहीं, अपितु अपयश्की प्राप्ती होती है। हे प्रथा पुत्र, इस ही नपुसंता को प्राप्त मत हो, यह तुम्हें शोभा नहीं देती, हे शत्रों के दमन करता, हिदय की शुद्र दुर्बलता को त्याक कर, युद्ध के लिए खड़े हो। अरजुन ने कहा, हे शत्रोंता, हे मदुसुदन, मैं युद्ध भूमी में किस तरह भीश्म तथा द्रोंड जैसे पूजनिय व्यक्तियों पर उलट कर बान चलाऊंगा। ऐसे महापुर्षों को जो मेरे गुरु हैं, उन्हें मार कर जीने की अपेक्षा, इस संसार में भीख मांग कर खाना अच्छा है। भले ही वे सांसारिक लाव के इच्छुखों किंतु हैं तो गुरुजन ही, यदि उनका वद होता है, तो हमारे द्वारा भोग्य पत्त्येक वस्तू उनके रक्त से सनी होगी, हम यह भी नहीं जानते कि हमारे लिए क्या श्रेष्ट है, उनको जीतना या उनके द्वारा जी हमारे समक्ष खड़े हैं, अब मैं अपनी क्रिपन दुर्बल्दा के कारण अपना कर्तव्य भूल गया हूं और सारा धैर्य खो चुका हूं, ऐसी अवस्ता में मैं आप से पूछ रहा हूं, कि जो मेरे लिए श्रयस करो, उससे निश्चित रूप से बताएं, अब मैं आप आपका शिष्य हूं और आपका शर्णागत हूं, क्रपया मुझे उपदेश दें, मुझे ऐसा कोई साथन नहीं दिखता, जो मेरी इंद्रियों को सुखाने वाले इस शोक को दूर कर सके, स्वर्ग पर देवताओं के अधिपत्य की तरह, इस धनधान ये संपन्य सारी प्र अरजुन क्रिष्ण से बोला, हे गोविंद मैं युद्ध नहीं करूंगा और चुप हो गया। प्रिष्ण के लिए नहीं मृत के लिए शोक करते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैं न रहा हूँ या तुम न रहे हो, अथ्वा ये समस्त राजा न रहे हो और न ऐसा है कि भविश्य में हम लोग नहीं रहेंगे। जिस प्रकार शरिधारी आत्मा इस शरीर में बाल्यवस्था से करुणावस्था में और फिर व्रद्धावस्था में निरंतर अग्रसर होता रहता है। उसी प्रकार मृत्ती होने पर आत्मा दूसरे शरीर में चला जाता है। धीर व्यक्ति ऐसे परिवर्तन से मुह को प्र पुरुष श्रेश्ट अर्जुन जो पुरुष सुख तथा दुख में विचलित नहीं होता और इन दोनों में संभाव रखता है वह निश्चित रूप से मुक्ति के योग्य है सत्व दर्शियों ने यह निश्कर्ष निकाला है कि असत का तो कोई चिरस्थाइद तो नहीं है किन्तु सत्व अपरिवर्तनिय रहता है उन्होंने इन दोनों की प्रकृति के अध्यन द्वारा यह निश्कर्ष निकाला है जो सारे शरीर में व्याप्त है उसे ही तुम अविनाशी समझो उस अव्यायात्मा को नश्ट करने में कोई भी समर्थ नहीं है अविनाशी अप्रमे तथा शाश्व जीव के भौतिक शरीर का अंत अवश्यम भावी है अतहे भरजवंशी युद्ध करो जो इस जीवात्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसे मरा हुआ समझता है वे दोनों ही अग्यानी है क्योंकि आत्मा न तो मरता है और ना मारा जाता है आत्मा के लिए किसी भी काल में न तो जन्म है न मृत्यू वह न तो कभी जन्मा है न जन्म लेता है और न जन्म लेगा वह अजन्मा नित्य शाश्वत तथा पुरातन है शरीर के मारे जाने पर वह मारा नहीं जाता ये पार्थ जो व्यक्ति है जानता है कि आत्म अविनाशी अजन्मा शाश्वत तथा अव्यय है वे भला किसी को कैसे मार सकता है या मरवा सकता है जिस प्रकार मनुष्य पुराने वस्त्रों का त्याक कर नए वस्त्र धारन करता है उसी प्रकार आत्मा पुराने तथा व्यर्थ के शरीरों को त्याक कर नवीन भोतिक शरीर धारन करता है यह आत्मा न तो कभी किसी शर्थ द्वारा खंड खंड किया जा सकता है ना अगनी द्वारा जलाया जा सकता है ना जल द्वारा भिगोया या वायु द्वारा सुखाया जा सकता है यह आत्मा खंडित तथा अगुलन शील है इसे न तो जलाया जा सकता है नहीं सुखाया जा सकता है यह शाश्वत सरव्यापी अविकारी इस्थिर तथा सदैव एक सा रहने वाला है यह आत्मा अव्यक्त अकल्पनिय तथा अपरिवर्तनिय कहा जाता है यह जानकर तुम्हें शरिर के लिए शोक नहीं करना चाहिए किन्तु यदि तुम यह सोचते हो कि आत्मा अत्वा जीवन का लक्षन सदा जन्म लेता है तथा सदा मरता है तो भी है महाबाहु तुम्हारे शोक करने का कोई कारण नहीं है जिसमें जन्म लिया है उसकी मृत्यू निश्चित है और मृत्यू के पश्चाथ पुनर जन्म भी निश्चित है अथे अपने अपरिहारे करतवे पालन में तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए सारे जीव प्रारम में अव्यक्त रहते हैं मध्यवस्था में व्यक्त होते हैं और विनश्च होने पर पुनह अव्यक्त हो जाते हैं अथे शोक करने की क्या आवशक्ता है कोई आत्मा को आश्चर्य से देखता है, कोई से आश्चर्य की तरह बदाता है, तथा कोई से आश्चर्य की तरह सुनता है, किन्तु कोई कोई इसके विशय में सुनकर भी कुछ नहीं समझ पाते हे भरतवंशी, शरीर में रहने वाले का कभी भी वद नहीं किया जा सकता, अतह तुम्हें किसी भी जीव के लिए शोक करने की आवशक्ता नहीं है, शत्रिय होने के नाते, अपने विशिष्ट धर्म का विचार करते हुए, तुम्हें जानना चाहिए, कि धर्म के लिए शत्रिय सुखी हैं, जिहें ऐसे युद्ध के अवसर अपने आप राप्त होते हैं, जिससे उनके लिए स्वर्ग लूप के द्वार खुल जाते हैं, इन्तु यदि तुम्हें युद्ध करने के स्वधर्म को संपन्द नहीं करते, तो तुम्हें निश्चित रूप से अप यश्च तो मृत्यु से भी बढ़कर हैं, जिन जिन महान योध्धाव ने तुम्हारे नाम तसा यश्च को सम्मान दिया हैं, वे सोचेंगे कि तुमने डर के मारे युद्ध भूमी छोड़ दी हैं, और इस तरह वे तुम्हें तुछ मानेंगे, तुम्हारे शत्रु अनेक जाओगे, तो स्वर्ग प्राप्त करोगे, या यदि तुम जीत जाओगे, तो प्रत्वी के सामराज्य का भोग करोगे, अध्य द्र संकल्प करके खड़े हो और युद्ध करो, तुम सुख या दुख, हानी या लाभ, विजय या पराजय का विचार किये बिना युद्ध के लिए युद्ध करो, ऐसा करने पर तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा, यहां मैंने वैशलेशिक अध्यान द्वारा इस ज्ञान का वर्णन किया है, अब निश्काम भाव से कर्म करना बता रहा हूं, उसे सुनो, हे प्रथा पुत्र, तुम यदि ऐसे ज्ञान से कर्म भी महान भय से रक्षा कर सकती है, जो इस मार्थ पर चलते हैं, वे प्रयोजन में दड़ रहते हैं, और उनका लक्ष भी एक होता है, हे कुरुनन्दन जो दड़ पतिग्य नहीं है, उनकी बुध्धी अनेक शाखाओं में विभक्त रहती है, अल्प ज्यानी मनुष्य वेदों के उन अलंकारिक शब्दों के प्रति अत्यदिक आसकते रहते हैं, जो स्वर्ग की प्राप्ति, अच्छे जन्व, शक्ति, इत्यादी के लिए विविद सकाम कर्म करने की संस्तुती करते हैं, इंद्रिय थृत्ति तथा ऐश्वरे में जी प्रति वस्तों से महुक्रस्त हो जाते हैं, उनके मनों में भगवान के तति भक्ति का दर्णिष्चे नहीं होता, वेदों में मुख्यत या प्रक्रति के तीनों गुड़ों का वर्णन हुआ है, खे अरजुन इन तीनों गुड़ों से उपर उठो, समस्त द्वैतों और ला वेदों के आंतरिक तात्पते जानने वाले को उनके सारे प्रयोजन सिद्ध हो जाते हैं, तुम्हें अपना कर्म करने का अधिकार है, किन्तु कर्म के फलों के तुम अधिकार ही नहीं हो, तुम न तो कभी अपने आपको अपने कर्मों के फलों का कारण मानो, नहीं कर्म न करने में कभी आसक्त हो, हे अर्जुन, जैयत्व पराजय की समस्त आसक्त की त्याक कर, संभाव से अपना कर्म करो, ऐसी संता योग कहलाती है, हे धनन्जय, भक्ति के द्वारा समस्त गरहित कर्मों से दूर रहो, और उसी भाव से भगवान की शरण ग्रहन करो, जो यक्ति में सकाम कर्म फलों को भोगना चाहते हैं, वे एक क्रिपन हैं, भक्ति में सनलगन मनुष्य, इस जीवन में ही अच्छे तथा बुरे कार्यों से अपने को मुक्त कर लेता है, अतय योग के लिए प्रयत्न करो, क्योंकि सारा कारे कोशल यही है, इस तरह भगवत भक्ति में लगे रहकर बड़े-बड़े रिशी, मुनी, अत्वा, भक्त गण, अपने आपको इस भोतिक संसार में कर्म के फलों से मुक्त कर लेते हैं, इस प्रकार वे जन्न मृत्यु के चक्र से छूट जाते हैं, और भगवान के पास जाकर उस अवस्था को प्राप्त करते हैं, जो समस्त दुखों से परे हैं, जब तुम्हारी बुद्धी मोहरूपी सघनवन को पार कर जाएगी, तो तुम सुने हुए तथा सुनने योग्य सब के प्रती अन्य मनस्क हो जाओगे, जब तुम्हारा मन वेदों की अलंकार में भाशा से विचलित न हो और वह आत्म साक्षा अर्जुन ने कहा, अध्यात में लीन चेतना वाले व्यक्ति के क्या लक्षन है, वह कैसे बोलता है, तथा उसकी भाशा क्या है, वह किस तरह बैठता और चलता है, श्री भगवान ने कहा, हे पार्थ, जब मनुष्य मनोधर्म से उत्पन्न होने वाली, इंद्रिय त्रिप्ति की समस्त कामनाओं का परित्याग कर देता है, और जब इस तरह से विशुद्ध हुआ उसका मन, आत्मा में संतोष प्राप्त करता है, तो वह विशुद्ध दिव्य चेतना को प्राप्त इस्थित्प्रग्य कहा जाता है, जो त्रेतापों के होने पर भी मन में विच्रित नहीं होता, अत्वा सुख में प्रसन नहीं होता, और जो आसकती भय तथा क्रोज से मुक्त है, वह इस्थिर मनवाला मुनी कहलाता है, इस भोती जगत में जो व्यक्ति ना तो शुब की प राप्त होने पर उससे घणा करता है, वह पूर्ण ग्यान में इस्थिर होता है, जिस प्रकार कच्छु आपने अंगों को संकुचित करके खोल के भीतर कर लेता है, उसी तरह जो मनुष्य अपने इंद्रियों को इंद्रिय विशयों से खीच लेता है, वह पूर्ण चेतना में दड़ता पूर्वक इस्थिर होता है, देधारी जीव इंद्रिय भोग से भले ही निब्रत हो जाए, पर उसमें इंद्रिय भोगों की इच्छा बनी रहती है, लेकिन उत्तमरस के अनुगव होने से ऐसे कारें को बंद करने पर वह भक्ती में इस्थिर हो जाता है, हे अ जो इंद्रियों को पूर्णतया वश में रखते हुए, इंद्रिय संयम करता है, और अपनी चेतना को मुझ में इस्थिर कर देता है, वह मनुष्य इस्थिर बुद्धी कहलाता है, इंद्रिय विशयों का चिंतन करते हुए, मनुष्य की उनमें आसक्ति उत्पन हो जाती है और ऐसी आसक्ति से काम उत्पन होता है, और फिर काम से क्रोध प्रकट होता है, क्रोध से पूर्ण मोह उत्पन होता है, और मोह से इस्मरन शक्ति का विभ्रम हो जाता है, जब इस्मरन शक्ति भ्रमित हो जाती है, तो बुद्धी नश्ट हो जाती है, और बुद्धी नश् इस प्रकार से कृष्ण भावनमृत में तुष्ट व्यक्ति के लिए संसार के तीनों ताप नश्ट हो जाते हैं और ऐसी तुष्ट चेतना होने पर उसकी बुद्धी शीग्र ही इस्थिर हो जाती है जो कृष्ण भावनमृत में परमेश्वर से संबंदित नहीं है उनकी न तो बुद्धी दिव्य होती है और नहीं मन इस्थिर होता है जिसके बिना शांती की कोई संभावना नहीं है शांती के बिना सुख हो भी कैसे सकता है जिस प्रकार पानी में तैरती नाव को प्रचंड वायु दूर बहा ले जाती है उसी प्रकार विचरणशिल इंद्रियों में से कोई एक जिस पर मन निरन पर लगा रहता है मनुष्य की बुद्धी को हर लेती है अतैहे महाबाहु जिस पुरुष की इंद्रियां अपने अपने विशयों से सब प्रकार से विरत होकर उसके वश में हैं उसी की बुद्धी निसंदे इस्थिर है जो सब जीवों के लिए रात्री है वह आत्म सयमी के जागने का समय है और जो समस्त जीवों के जागने का समय है वह आत्म निरिक्षक मुनी के लिए रात्री है जो पुरुष समुद्र में निरंतर प्रवेश करती रहने वाली नदियों के समान इच्छाओं के निरंतर प्रवहा से विचलित नहीं होता और जो सदैवी सिर रहता है वही शांती प्राप्स कर सकता है वह नहीं जो ऐसी इच्छाओं को तुष्ट करने की चेश्टा करता ह जिस व्यक्ति ने इंद्रिय तृति की समस्ते च्छाओं का परित्याग कर दिया है जो इच्छाओं से रहित रहता है और जिसने सारी मम्ता त्याग दी है तथा अहंकार से रहित है वही वास्तविक शांती को प्राप्त कर सकता है यह आध्यात्मी तता इश्वर्य जीवन का प्त है जिसे प्राप्त करके मनुष्य मोहित नहीं होता यदि कोई जीवन के अंतिन समय में भी इस तरह इस्तित हो तो वह भगवध्धाम में प्रवेश कर सकता है अध्यायतीन कर्म योग अर्जुन ने कहा हे जनार्दन हे केशव यदि आप बुध्धी को सकाम कर्म से श्रेश समझते हैं तो फिर आप मुझे इस घोर युद्ध में क्यों लगाना चाहते हैं आपके व्यामिश्रित उपदेशों से मेरी मुध्धी मोहित हो रही है अत्यक्रिपा करके निश्च पूर्वक मुझे बताएं कि इन में से मेरे लिए सर्वादिक श्रेश कर क्या होगा श्री भगवान ने कहा हे निश्पाप अर्जुन मैं पहले ही बता चुका हूँ कि आत्म साक्षातकार का प्रयत्न करने वाले दो प्रकार के पुरुष होते हैं कुछ इसे ज्ञान योग द्वारा समझने का प्रयत्न करते हैं तो कुछ भक्ती में सेवा के द्वारा ना तो कर्म से विमुख होकर कोई कर्मफल से छुटकारा पा सकता है और ना केवल सन्यास से सिध्धी प्राप्त की जा सकती है प्रत्येक व्यक्ती को प्रकृति से अर्जित गुणों के अनुसार विवश होकर कर्म करना पड़ता है अतै कोई भी एक शनभर के लिए भी बिना कर्म किये नहीं रह सकता जो कर्मेंद्रियों को वश में तो करता है किंटु जिसका मन इंद्रिय विशयों का चिंतन करता रहता है वह निश्चित रूप से स्वयम को धोका देता है और मिध्याचारी कहलाता है दूसरी और यदि कोई निश्चावान व्यक्ति अपने मन के द्वारा कर्मेंद्रियों को वश में करने का प्रयत्न करता है और बिना किसी आसकती के कर्म योग प्रारम करता है तो वह अति उत्कृष्ट है अपना नियत कर्म करो, क्योंकि कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ट है, कर्म के बिना तो शरिर निर्वाब ही नहीं हो सकता श्री विष्णु के लिए यग्य रूप में कर्म करना चाहिए अन्यथा कर्म के द्वारा इस भौतिक जगत में बंधन उत्पन होता है अतेहे कुंति पुत्र उनकी प्रसनता के लिए अपने नियत कर्म करो इस तरहे तुम बंधन से सदा मुक्त रहोगे स्रश्टी के प्रारंब में समस्त प्राणियों के स्वामी ने विष्णु के लिए यग्य सहित मनुष्यों तथा देवताओं के संत्तियों को रचा और उनसे कहा तुम इस यग्य से सुखी रहो क्योंकि इसके करने से तुम्हें सुख पूर्वक रहने तथा मुक्ती प्राप्त करने के लिए समस्त वांचित वस्वें प्राप्त हो सकेंगी यग्यों के द्वारा प्रसन होकर देवता तुम्हें भी प्रसन करेंगे और इस तरह मनुश्यों तथा देवताओं के मत्य सहयोग से सबों को संपनता प्राप्त होगी जीवन की विभिन आवशकताओं की पूर्ती करने वाले विभिन देवता यग्ये संपन्न होने पर प्रसन होकर तुम्हारी सारी आवशकताओं की पूर्ती करेंगे किन्तु जो इन उपहारों को देवताओं को अरपित की ये बिना भोगता है वेह निश्चित रूप से चोर है भगवान के भक्त सभी प्रकार के पापों से मुक्त हो जाते हैं क्योंकि वे यग्य में अरपित की ये भोजन प्रसाद को ही खाते हैं अन्य लोग जो अपने इंद्रिय सुख के लिए भोजन बनाते हैं वे निश्चित रूप से पाप खाते हैं सारे प्राणी अन पराश्रित हैं जो वर्षा से उत्पन होता है वर्षा यग्न संपन करने से होती है और यग्य नियत कर्मों से उत्पन होता है वेदों में नियमित कर्मों का विधान है और ये वेद साक्षात श्री भग्वान से प्रकट हुए है फलतह सर्व्यापी ब्रह्म यग्य कर्मों में सदा इस्थित रहता है हे प्रियार्जुन जो मानव जीवन ने इस प्रकार वेदों द्वारा इस्थापित यग्य चक्र का पालन नहीं करता वे निश्च ही पाप में जीवन व्यतित करता है ऐसा व्यक्ति केवल इंद्रियों की तुष्टी के लिए व्यर्थ ही जीवित रहता है किन्तु जो व्यक्ति आत्मा में ही आनंद लेता है तथा जिसका जीवन आत्म साक्षाथकार युप्त है और जो अपने में ही पूर्णत या संतुष्ट रहता है उसके लिए कुछ कारणी ये करतव्य नहीं होता सुरूप सिद्गक्ति के लिए न तो अपने नियत कर्मों को करने की आवशक्ता रह जाती है न ऐसा कर्म ना करने का कोई कारण ही रह जाता है उसे किसी अन्य जीव पर निर्बर रहने की आवशकता भी नहीं रह जाती हतव कर्म फल में आसकत हुए बिना, मनुष्य को अपना कर्तव समझ कर निरंतर कर्म करते रहना चाहिए क्योंकि अनासकत होकर कर्म करने से उसे परब्रम की प्राप्ति होती है जनक जैसे राजाओं ने केवल नियत कर्मों को करने से ही सिध्धी प्राप्त की अतै सामान ये जनों को शिक्षित करने की द्रश्टी से तुम्हें कर्म करना चाहिए महापुर्ष जो जो आचरण करता है सामान ये व्यक्ति उसी का अनुसरण करते है वहे अपने अनुसरणी ये कारें से जो आदर्ष प्रस्थुत करता है संपूर्ण विश्व उसका अनुसरण करता है हे प्रथा पुत्र तीनों लोकों में मेरे लिए कोई भी कर्म नियत नहीं है न मुझे किसी वस्तु का आभाव है और ना आवशकता ही है तो भी मैं नियत कर्म करने में ततपर रहता हूँ क्योंकि यदि मैं नियत कर्मों को सावधानी पूर्वक न करूँ तो हे पाट ये निश्चित है कि सारे मनुष्य मेरे पत का ही अनुगमन करेंगे यदि मैं नियत कर्म ना करूं तो ये सारे लोग नश्ट हो जाएंगे तब मैं अवांचित जन समुदाय को उत्पन करने का कारण हो जाऊंगा और इस तरह संपूर्ण प्राणियों की शांती का विनाशक बनूंगा जिस प्रकार अज्ञानी जन फल की आसकती से कारे करते हैं उसी तरह विद्वान जनों को चाहिए कि वे लोगों को उचित पत्व पर ले जाने के लिए अनासक्त रहकर कारे करें विद्वान व्यक्ति को चाहिए कि वह सकाम कर्मों में आसक्त अज्ञानी पुरुशों को कर्म करने से रोके नहीं थाकि उनके मन विचलित न हो अपितु भक्ती भाव से कर्म करते हुए वे उन्हें सभी प्रकार के कार्यों में लगाएं जिससे कृष्ण भावनमृत का क्रमिक विकास हो जीवात्म अहंकार के प्रभाव से मोग्रस्त होकर अपने आपको समस्त कर्मों का करता मान बैठता है जबकि वास्तव में वे प्रकृति के तीनों गुणों द्वारा संपन्न किये जाते हैं हे महाबाहो भक्ति भाव में कर्म तथा सकाम कर्म के भेद को भली भाती जानते हुए जो परमसत्य को जानने वाला है वह कभी भी अपने आपको इंद्रियों में तथा इंद्रियत्र्प्ति में नहीं लगाता माया के गुणों से मोहगरस्त होने पर अज्ञानी पुर्ष पूर्णतया भोतिक कार्यों में सलगन रहकर उनमें आसक्त हो जाते हैं यद्यपि उनके ये कार्य उनमें ज्ञाना भाव के कारण अधम होते हैं किन्तु ज्ञानी को चाहिए कि उन्हें विचलित ना करे अतहे अर्जुन अपने सारे कारें को मुझ में समर्पित करके मेरे पूर्ण ज्यान से युक्त होकर लाग किया कांग्षा से रहित स्वामित्व के किसी दावे के बिना तथा आलस्य से रहित होकर युद्ध करो जो व्यक्ति मेरे आदेशों के निसार अपना कर्तव्य करते रहते हैं और इश्या रहित होकर इस उपदेश का शद्धा पूर्वक पालन करते हैं वे सकाम कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाते हैं किन्तु जो इर्शावश इन उपदेशों की उपेक्षा करते हैं और इंका पालन नहीं करते, उन्हें समस्त ज्ञान से रहित, दिख भ्रमित तथा सिध्धी के प्रयासों में नश्ट भरष्ट समझना चाहिए। ज्यानी पुरुष भी अपनी प्रकृति के अनुसार कारे करता है, क्योंकि सभी प्राणी तीनों गुणों से प्राप्त अपनी प्रकृति का ही अनुसारन करते हैं, भला दमन से क्या हो सकता है? प्रत्येक इंद्रिये तथा उसके विशय से सम्मंदित राग द्वेश को विवस्तित करने के नियम होते हैं मनुष्य को ऐसे राग तथा द्वेश के वशिभूत नहीं होना चाहिए क्योंकि ये आत्म साक्षातकार के मार्ग में अब रूधक है अपने नियत कर्मों को दोश्कून धंग से संपन करना भी अन्य के कर्मों को भली भाती करने से श्रयस्कर है सुईय कर्मों को करते हुए मरना पर आये कर्मों में प्रवृत्त होने की अपेक्षा श्रेश्तर है क्योंकि अन्य किसी के मार का अनुसरन भयावे होता है अर्जुन ने कहा हे गृष्णिवंशी मनुष्य न चाहते हुए भी पाप कर्मों के लिए प्रेरित क्यों होता है ऐसा लगता है कि उसे बलपूर्वकुन में लगाया जा रहा हो श्री भगवान ने कहा हे अर्जुन इसका कारण रजोगुन के संपर्ख से उत्पन काम है जो बाद में क्रोध का रुपधारन करता है और जो इस संसार का सरुभक्षी पापी शत्रु है जिस प्रकार अगनी धुए से दर्पन धूल से अत्वा भून गर्बाशय से आवरत र रहता है इस प्रकार ज्यान में जिवात्मा की शुद्व चेतना उसके काम रूपी नित्य शत्रु से धकी रहती है जो कभी भी तुष्ट नहीं होता और अद्नी के समान जलता रहता है तिंद्रियां मन तथा बुद्धी इस काम के निवास स्थान है इनके द्वारा यह काम जीवात्मा के वास्तवि ज्यान को ढखक का उसे मोहित कर लेता है इसलिए हे भरतवंशियों में श्रेष्ट अर्जुन प्रारंभ में ही इंद्रियों को वश में करके इस पाप के महान प्रती काम का दमन करो और ज्यान तथा आत्म साक्षात कार के इस विनाश करता का वद क करो करमेंद्या जड़ पदार्थों की अपेक्षा श्रिष्ट हैं मन इंद्रियों से बढ़कर है बुद्धी मन से भी उच्च है और वह आत्मा बुद्धी से भी बढ़कर है इस प्रकार है महा बाहु अर्जुन अपने आपको भौतिक इंद्रियों मन तथा बुद्धी स इस्तिर करके आध्यात्मिक शक्ति द्वारा इस काम रूपी दुर्जेय शत्रू को जीतो। अध्याय चार दिव्य ज्यान भगवान श्री कृष्ण ने कहा मैंने इस अमर योग विद्या का उपदेश सूरे दे विवस्वान को दिया और विवस्वान ने मनुष्यों के पिता मनु को उपदेश दिया और मनु ने इसका उपदेश इक्षुवाकु को दिया। आज मेरे द्वारा वही यह प्राचीन योग यानि परमेश्वर के साथ अपने सम्बंद का विज्ञान तुम से कहा जा रहा है क्योंकि तुम मेरे भक्त तथा मित्र हो अते तुम इस विज्ञान के दिव्य रहस्य को समझ सकते हो इस प्रकार यह परम विज्ञान गुरु परमपरा द्वारा प्राप्त किया गया और राज रिश्यों ने इसी विदी से इसे समझा किन्तु काल करम में यह परमपरा छिन हो गई अते है यह विज्ञान यथा रूप में लुप्त हो गया रगता है अर्जुन ने कहा सूरेद्य विवस्वान आपसे पहले हो चुके हैं तो फिर मैं कैसे समझूं कि प्रारंभ में भी आपने उन्हें इस विद्या का उपदेश दिया था श्री भगवान ने कहा तुम्हारे तथा मेरे अनेकान एक जन्म हो चुके हैं मुझे तो उन सबका इस्वरण है किन्तु हे परंतप तुम्हें उनका इस्वरण नहीं रह सकता है यद्यपी मैं अजन्मा तथा विनाशी हूँ और यद्यपी मैं समस्त जीवों का स्वामी हूँ तो भी प्रतेक युग में मैं अपने आदी जिव्य रूप में प्रकट होता हूँ हे भरतवन्शी, जब भी और जहां भी धर्म का पतन होता है और अधर्म की प्रधानता होने लगती है, तब तब मैं अवतार लेता हूँ, भक्तों का उध्धार करने, दुष्टों का विनाश करने, तथा धर्म की फिर से स्थापना करने के लिए मैं हर युग में प्रकट होत हूँ, हे अर्जुन, जो मेरे अविर भाव तथा करमों की दिव्य प्रकृती को जानता है, वह इस शरीर को छोड़ने पर इस भोतिक संसार में कुना जन्म नहीं लेता, अपितु मेरे सनातन धाम को प्राप्त होता है, आसक्ती, भय, अथा क्रोज से मुक्त होकर, मुझ में पूनतया तनमे होकर, और मेरी शरण में आकर, बहुत से व्यक्ती भूतकाल में मेरे ग्यान से पवित्र हो चुके हैं, इस प्रकार से उन सबों ने मेरे प्रती दिव्य प्रेम को प्राप्त किया है, जिस भाव से सारे लोग मेरी शरण ग्रहन करते हैं, उसी के अनुरूप मैं उन्हें फल देता हूँ, ये पार्थ प्रती एक व्यक्ती सभी प्रकार से मेरे पत का नुगमन करता है, इस संसार में मनुष्य सकाम कर्मों में सिध्धी चाहते हैं, फल सरूप वे देवताओं की पुजा करते हैं, निस संदे संसार में मनुष्य को सकाम कर्म का फल शीग्र प्राप्त होता है, प्रकृति के तीनों गुणों और उनसे संबद कर्म के अनुसार मेरे द्वारा मानल समाज के चार विभाग रचे गए, यद्यभी मैं इस विवस्था का स्रष्टा हूँ, किन्तु तुम यह जा करता हूँ, मुझ पर किसी कर्म का प्रभाव नहीं पड़ता, नहीं मैं कर्म फल की काम ना करता हूँ, जो मेरे संबंध में सत्य को जानता है, वह भी कर्मों के फल के पाश में नहीं बंदता। कर्म क्या है, इसे निश्चित करने में बुद्धिमान व्यक्ति भी मोगरस्त हो जाते हैं, अतर मैं तुम को बताऊंगा कि कर्म क्या है, जिसे जानकर तुम सारे अशुब से मुक्त हो सकोगे। कर्म की बारीकियों को समझना अत्यंत कठिन है, अत्य मनुष्य को चाहिए कि वह यह ठीक से जाने कि कर्म क्या है, विकर्म क्या है और अकर्म क्या है। जो मनुष्य कर्म में अकर्म और अकर्म में कर्म देखता है, वह सभी मनुष्यों में बुध्धिमान हैं, और सब प्रकार के कर्म में प्रवर्क्त रहकर भी दिव्यय सिती में रहता है। जिस व्यक्ति का प्रत्य प्रयास इंद्रियत रिप्ति की कामना से रहित होता है, उसे पूर्ण ज्यानी समझा जाता है। उसे ही सादु पुरुष ऐसा करता कहते हैं, जिसने पूर्ण ज्यान की अगनी से कर्म फलों को भस्म सात कर दिया है। अपने कर्म फलों की सारी आसकती को त्याक कर, सदैव संतुष्ट तथा स्वतंत रहकर, वह सभी प्रकार के कार्यों में व्यस्त रहकर भी कोई सकाम कर्म नहीं करता। ऐसा ज्यानी पुरुष पूर्ण रूप से सयमित मन तता बुद्धी से कार्य करता है, अपनी संपत्ती के सारे स्वामित्य को त्याक देता है और केवल शरीर निर्वाह के लिए कर्म करता है। इस तरह कारे करता हुआ वह पाप रूपी फ़लों से प्रभावित नहीं होता है। जो सुत्य होने वाले लाव से संतुष्ट रहता है, जो द्वंद से मुक्त है और ईश्या नहीं करता, जो सफलता तथा असफलता दोनों में इस से रहता है, वह कर्म करता हुआ भी कभी बंधता नहीं। जो पुरुष प्रकृति के गुणों के प्रतिया ना सकत है, और जो दिव्यज्यान में पून्टया इस्थित है, उसके सारे कर्म ब्रह्म में लीन हो जाते हैं। जोग एक्ती कृष्ण भावनम्रत में पून्ट्या लीन रहता है, उसे अपने आध्यात्मिक कर्मों के योगदान के कारण अवश्य ही भगवत धाम की प्राप्ति होती है, क्योंकि उसमें हवन आध्यात्मिक होता है और हवी भी आध्यात्मिक होती है कुछ योगी विभिन प्रकार के यग्यों द्वारा देवताओं की भली भाती तूजा करते हैं और कुछ परब्रह्म रूपी अगनी में आहुती डालते हैं इन में से कुछ विशुद्ध ब्रह्मचारी शवनादी क्रियाओं तथा इंद्रियों को मन की नियंतन रूपी अगनी में स्वाहा कर देते हैं तो दूसरे लोग इंद्रिय विशयों को इंद्रियों की अगनी में स्वाहा कर देते हैं दूसरे जो मन तथा इंद्रियों को वश में करके आत्म साक्षात कार करना चाहते हैं, संपूर्ण इंद्रियों तथा प्राण वायु के कारियों को सैयमित मन रूपी अगनी में आहूती कर देते हैं। कठोर वृत अंगी कार करके कुछ लोग अपनी संपत्ती का त्याग करके कुछ कठिन तपस्य द्वारा, कुछ अश्टांग योग पद्धिती के अभ्यास द्वारा अत्वा दिव्य ज्यान में उन्नती करने के लिए वेदों के अध्यम द्वारा प्रबुद्ध बनते हैं। अन्ने लोग भी हैं जो समाधी में रहने के लिए श्वास को रोके रहते हैं। वे अपान में प्राण को और प्राण में अपान को रोकने का अभ्यास करते हैं। और अंत में प्राण अपान को रोक कर समाधी में रहते हैं। अन्ने योगी कम भोजन करके प्राण की पी अम्रित को चक्कत परम दिर्द्य आकाश की और बढ़ते जाते हैं। परंतप द्रव्य यग्य से ज्ञान यग्य श्रेश्ट है। ए पार्त अंततों गत्वा सारे कर्म यग्यों का अवसान दिद्य ज्ञान में होता है। तुम गुरू के पास जाकर सत्य को जानने का प्रयास करो, उनसे विनीत होकर जिग्यासा करो और उनकी सेवा करो, सुरुप सिद्व्यक्ति तुम्हे ज्ञान पदान कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने सत्य का दर्शन किया है। सुरुप सिद्व्यक्ति से वास्तवि ज्ञान प्राप्त कर चुकने पर तुम पुन्हे कभी ऐसे मोह को प्राप्त नहीं होगे, क्योंकि इस ज्ञान के द्वारा तुम देख सकोगे कि सभी जीव परमात्मा के अंश्तरूप हैं, अर्थात वे सब मेरे हैं। यदि तुम्हे समस्त पापियों में भी सरवाधिक पापी समझा जाए, तो भी तुम दिव्य ज्ञान रूपी नाव में स्थोकर दुख सागर को पार करने में समर्थ होगे। जैसे प्रजुलित अगनी इंधन को भस्म कर देती है, उसी तरह है अर्जुन ज्ञान रूपी अगनी भौती कर्मों के समस्त पलों को जला डालती है। इस संसार में दिव्य ज्ञान के समान कुछ भी उदात तता शुद्ध नहीं है। ऐसा ज्ञान समस्त योग का परिपक्व फल है। जो व्यक्ति भक्ति में सिद्ध हो जाता है, वह यथा समय अपने अंतर में इस ज्ञान का स्वादन करता है। जो शद्धालू जिद्ध ज्ञान में समर्पित हैं और जिसने इंद्रियों को वश में कर लिया है, वह इस ज्ञान को प्राप्त करने का लिकारी है और इसे प्राप्त करते ही वह तुरंत आध्यात्मिक शान्ति को प्राप्त होता है। किन्तु जो अज्ञानी तता शद्धा विहिन व्यक्ति शास्त्रों में संदेह करते हैं, वे भगवत भावनामरत नहीं प्राप्त करते, अपितु नीचे गिर जाते हैं। संशय आत्मा के लिए ना तो इस लोक में नहीं पर लोक में कोई सुख है। जो व्यक्ति अपने कर्म फालों का परित्यार करते हुए भक्ति करता है और जिसके संशय दिव्य ज्ञान द्वारा विनश्ट हो चुके हैं, वही वास्तव में आत्म परायन हैं। एधनन जय वह कर कर्मों के बंधन से नहीं बंधता। अतेव तुमारे हिदय में अज्ञान के कारण जो संशय उठे हैं, उन्हें ज्ञान रुपी शत्त्र से काट डालो। यह भारत तुम योग से समन्वित होकर खड़े हो और उद्ध करो। अध्याए पाँच कर्म योग कृष्ण भावना भावित कर्म अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण पहले आप मुझसे कर्म त्यागने के लिए कहते हैं और फिर भक्ति पूर्वक कर्म करने का आदेश देते हैं। क्या आप अब कृपा करके निश्चित रूप से मुझे बताएंगे कि इन दोनों में से कौन अधिक लाप्रद है। श्री भगवान ने उतर दिया, मुक्ति के लितो कर्म का परित्याग तथा भक्ति में कर्म दोनों ही उत्तम हैं, किन्तु इन दोनों में से कर्म के परित्याग से भक्ति उक्त कर्म श्रेष्ट है। जो पुरुष न तो कर्म फलों से गणा करता है और न कर्म फल की इच्छा करता है, वह नित्य सन्याती जाना जाता है। हे महा बाहु अर्जुन ऐसा मनुष्य समस्त द्वंदों से रहित होकर बहु बंदन को पार कर पूर्णतया मुक्त हो जाता है। अज्यानी ही भक्ती को भौतिक जगत के विशलेशनात्मक अध्यन से भिन्न कहते हैं। जो वस्तुत अज्यानी हैं वे कहते हैं कि जो इन में से किसी एक मार्क का भली भाती अनुसरन करता है, वह दोनों के फल प्राप्त कर लेता है। जो यह जानता है कि विशलेशनात्मक अध्यन द्वारा प्राप्ते स्थान भक्ती द्वारा भी प्राप्त किया जा सकता है, और इस तरह जो सांखे योग तथा भक्ती योग को एक समान देखता है, वही वस्तुओं को यथारूप में देखता है। भक्ती में लगे बिना केवल समस्त कर्मों का परित्या करने से कोई सुखी नहीं बन सकता। परंतु भक्ती में लगा हुआ विचारवान व्यक्ती शीग्रही परमेशर को प्राप्त कर लेता है। जो भक्ती भाव से कर्म करता है, जो विशुद्य आत्मा है और अपने मन तता इंद्रियों को वश में रखता है, वह सबों को प्रिय होता है और सभी लोग उसे प्रिय होते हैं। ऐसा व्यक्ती कर्म करता हुआ भी कभी नहीं बंदता। दिव्य भावनाम्रत युक्त पुरुष्ट देखते, सुनते, इसपर्ष करते, सुंगते, खाते, चलते फिरते, सोते तता श्वास लेते हुए भी अपने अंतर में सदैव यही जानता रहता है कि वास्तम में वह कुछ भी नहीं करता। भोलते, त्यागते, ग्रहन करते या आखें खोलते बंद करते हुए भी वह यह जानता रहता है कि भोतिक इंद्रियां अपने अपने विशयों में प्रवृत्त है और वह इन सबसे प्रथक है। जोग्यत्ती कर्म फलों को परमेश्वर को समर्पित करके आसकती रहित होकर अपना कर्म करता है वह पाप कर्मों से उसी प्रकार अप्रभावित रहता है जिस प्रकार कमल पत्र जल से अस्प्रश रहता है। योगी जन आसकती रहित होकर शरीर, मन, बुद्धी तथा इंद्रियों के द्वारा भी केवल शुद्धी के लिए कर्म करते हैं निश्चल भक्त शुद्ध शांती प्राप्त करता है क्योंकि वह समस्त कर्म फल मुझे अर्पित कर देता है किन्तु जो व्यक्ति भग्वान से युक्त नहीं है और जो अपने श्रम का फल कामी है वह बंद जाता है जब देहधारी जीवात्मा अपनी प्रकृति को वश्व में कर लेता है और मन से समस्त कर्मों का परित्याग कर देता है तब वह नो द्वारो वाले नगर में बिना कुछ किये कराए सुख पूर्वक रहता है शरीरूपी नगर का स्वामी देहधारी जीवात्मा न तो कर्म का सरजन करता है न लोगों को कर्म करने के लिए प्रेरित करता है नहीं कर्म फल की रचना करता है यह सब तो प्रकृति के गुणों द्वारा ही किया जाता है परमेश्वर ना तू किसी के पापों को ग्रहन करता है ना पुन्यों को किन्तु सारे देहदारी जीव उस अज्ञान के कारण मोह ग्रस्त रहते हैं जो उनके वास्तवी ज्ञान को आच्छादित किये रहता है किन्तु जब कोई उस ज्ञान से प्रबुद्ध होता है जब मनुष्य की बुद्धी, मन, शद्धा तथा शरण सब कुछ भगवान में स्तिर हो जाते हैं तभी वह पून ज्ञान द्वारा समस्त कलमस से शुद्ध होता है और मुक्ति के पत्थ पर अग्रसर होता है विनम्र सादु पुरुष अपने वास्तविक ज्ञान के कारण एक विद्वान तथा विनीत ब्रामन, गाय, हाथी, कुत्ता तथा चांडाल को समान द्रश्टी से देखते हैं जिनके मन एकट्व तथा समता में स्तिर हैं, उन्होंने जन्म तथा मृत्यु के बंधनों को पहले ही जीत लिया है वे ब्रम के समान निर्दोश हैं और सदा ब्रम में ही स्तित रहते हैं जो ना तो प्रिय वस्तू को पाकर हर्शित होता है और ना अप्रिय को पाकर विचलित होता है जो इस्तिर बुद्धी है जो मोहरहित है और भगवत विद्या को जानने वाला है वह पहले से ही ब्रह्म में इस्थित रहता है ऐसा मुक्त पुरुष भौतिक इंद्रिय सुक्की और आक्रष्ट नहीं होता, अपितु सदैव समाधी में रहकर अपने अंतर में आनंद का अनुभव करता है, इस प्रकार स्वरुप सिद्व्यक्ति परब्रम में एकाग्रचित होने के कारण असीन सुक भोगता है, बुद्धिमान मनुष्य दुख के कारणों में भाग नहीं लेता, जो कि भोतिक इंद्रियों के संसर्ख से उत्पन्द होते हैं, एक उन्ति पुत्र ऐसे भोगों का आधी तथा अंत होता है, अत्य चतुर व्यक्ति उनमें आनंद नहीं लेता। जो करमठ है और अंत्य करण में ही रमन करता है, तथा जिसका लक्ष अंतर मुखी होता है, वह सच मुझ पूर्ण योगी है। वह पर ब्रह्म में मुक्ति पाता है और अंत्य तोगत्वा ब्रह्म को प्राप्त होता है। जो लोग संशे से उत्पन होने वाले द्वेश से परे हैं, जिनके मन आत्म साक्षादकार में रत हैं। जो समस्त जीवों के कल्यान कारे करने में सदै व्यस्त रहते हैं और जो समस्त पापों से रहित हैं, वे ब्रह्म निर्वान को प्राप्त होते हैं। जो क्रोध तता समस्त भौति के च्छाओं से रहित हैं, जो सरूप सिद्ध, आत्म सैयमी हैं और संसिद्ध के लिए निरंतर प्रयास करते हैं, उनकी मुक्ति निकट भविश्य में सुनिश्चित है। समस्त इंद्री विशयों को बाहर करके, द्रश्टी को बहों के मध्य में केंदित करके, प्राण तता पान वायु को नतुनों के भीतर रोक कर, और इस सरह मन, इंद्रियों तता बुद्धी को वश्य में करके, जो मोक्ष को लक्ष बनाता है, वह योगी इच्छा, भय तता क्रोज से रहित हो जाता है जो निरंतरी सवस्था में रहता है वह अवश्य ही मुक्त है मुझे समस्त यग्यों तथा तपस्याओं का परंभोगता समस्त लोकों तथा देवताओं का परमेश्वर एवं समस्त जीवों का उपकारी एवं हितैशी जानकर मेरे भावना म्रत से पूर्ण पुरुष भोतिक दुखों से शान्ति लाव करता है अध्यायच है ध्यान योग श्री भगवान ने कहा जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रतिया ना सकत है और जो अपने कर्तव्य का पालन करता है वही सन्यासी और अस्ति योगी है वह नहीं जो ना तो अगनी जराता है और ना कर्म करता है हे पांडु पुत्र जिसे सन्यास कहते हैं उसे ही तुम योग अर्थात परब्रम से युक्त हो ना जानो क्योंकि इंदे तर्थि के लिए इच्छा को त्यागे बिना कोई कभी योगी नहीं हो सकता अश्टांग योग के नवसाधक के लिए कर्म साधन कहलाता है और योग सिद्ध पुरुष के लिए समस्त भौतिक कारे कलापों का परित्याजी साधन कहा जाता है जब कोई पुरुष समस्त भौतिक इच्छाओं का त्याग करके न तो इंदे तिप्ति के लिए कारे करता है और न सकाम कर्मों में प्रवृत्त होता है तो वह योगा रूड कहराता है मनुष्य को चाहिए कि अपने मन की सहायता से अपना उधार करे और अपने को नीचे ना गिरने दे यह मन बद्द जीव का मित्र भी है और शत्रू भी जिसने मन को जीत लिया है उसके लिए मन सरुष्रेश्ट मित्र है किन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन सबसे जिसने मन को जीत लिया है उसने पहले ही परमात्मा को प्राप्त कर लिया है क्योंकि उसने शांती प्राप्त कर लिया है। जितेंद्रिय कहलाता है वह सभी वस्तुओं को चाहे वे कंकड हों पत्थर हों या कि सोना एक समान देखता है। जिसने शरीर मन तता आत्मा को परमेश्वर में लगाए एक आंतिस्थान में रहे और बड़ी सावधानी के साथ अपने मन को वश में करे। उसे समस्ता कांक्षाओं तता संग्रे भाव की च्छाओं से मुक्त होना चाहिए। योगा भ्यास के लिए योगी एक आंतिस्थान में जाकर भूमी पर कुशा बिछा दे और फिर उसे मिर्क छाला से धके तथा उपर से मुलायम वस्तर बिछा दे। आसन न तो भहुत उंचा हो न भहुत नीचा यह पवित्रि स्थान में तिस हो। योगी को चाहिए कि इस पर धड़ता पूर्वक बैठ चाय और मन, इंद्रियों तथा कर्मों को वश्मे करते हुए तथा मन को एक बिंदू परित्थित करके हिदय को शुद्ध करने के लिए योगा भ्यास करे। योगा भ्यास करने वाले को चाहिए कि वे अपने शरीर, गर्दन तथा सिर को सीधा रखे और नाक के अगले सिरे पर दृष्टी लगाए। इमित मन वाले योगी को इस भौतिक अस्थित्य की समाप्ति पर भगवध्धान की प्राप्ति होती है। हे अरजुन जो अधिक खाता है या बहुत कम खाता है, जो अधिक सोता है अथ्वा जो परियात नहीं सोता, उसके योगी बनने की कोई संभावना नहीं है। जो खाने, सोने, आमोद प्रमोद तथा काम करने की आदतों में नियमित रहता है, वेह योगा भ्याद द्वारा समस्त भौतिक प्लेशों को नश्ट कर सकता है। जब योगी योगा भ्याद द्वारा अपने मानसिक कारे कलापों को वश्मे कर लेता है और अध्यात्म में इस्थित हो जाता है, अर्थात समस्त भौतिकी चाओं सरहित हो जाता है, तब वेह योग में सुइस्थिर कहा जाता है। जिस प्रकार वायू रहित स्थान में दीपक खिलता डुलता नहीं, उसी तरह जिस योगी का मन वश्मे होता है, वेह आत्म तत्तु के ध्यान में सदैव इस्थिर रहता है। सिद्धी की अवस्था में जिसे समाधी कहते हैं, मनुष्य का मन योगा भ्यास के द्वारा भौतिक मांसी क्रियाओं से पूर्टे अस्वयमित हो जाता है। इस सिद्धी की विशेष्टा यह है कि मनुष्य शुद्ध मन से अपने को देख सकता है और अपने आप में आनंद उठा सकता है। उस आनंद मैं सिद्धी में वह दिव्य इंजियों द्वारा असीम दिव्य सुख में सित रहता है। इस प्रकार इस थापित मनुष्य कभी सत्य से विपत नहीं होता और इस सुख की प्राप्ती हो जाने पर वह इस से बड़ा कोई दूसर लाव नहीं मानता। ऐसी सित्य को पाकर मनुष्य बड़ी से बड़ी कठनाई में भी विचलित नहीं होता। यह निसंदे भौतिक संसर्क से उत्पन होने वाले समस्त दुखों से वास्तविक मुक्ती है। मनुष्य को चाहिए कि संकल तता शद्ध के साथ योगा भ्यास में लगे और पत से बचलित नहीं। उसे चाहिए कि मनोधर्म से उत्पन समस्ते च्छाओं को निरपवाद रूप से त्याग दे और इस प्रकार मन के द्वारा सभी ओर से इंद्रियों को वश में करे। धीरे धीरे क्रमशह पूर्ण विश्वास पूर्वक बुद्धी के द्वारा समाधी में इस्थित होना चाहिए और इस प्रकार मन को आत्मा में ही इस्थित करना चाहिए और अन्य कुछ भी नहीं सोचना चाहिए। मन अपनी चंचलता तता अइस्थिता के कारण जहां कहीं भी विचन करता हो मनुष्य को चाहिए कि उसे वहां से खीचे और अपने वश में लाए। जिस योगी का मन मुझ में स्थि रहता है वह निश्चे ही दिव्य सुक की सरवोच सिध्धी प्राप्त करता है वह रजोगुन से परे हो जाता है वह परमात्मा के साथ अपनी गुणात्मक एक्ता को समस्ता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निव्रत हो जाता है इस प्रकार योगा भ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्मसयमी योगी समस्त भौतिक कर्मत से मुक्त हो जाता है और भगवान के दिव्य प्रेमभक्ती में परम सुक प्राप्त करता है वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझ को और मुझ में समस्त जीवों को देखता है निसंदे सरूप सिद्ध ग्रक्ती मुझ परमेश्वर को सरवत्र देखता है जो मुझे सरवत्र देखता है और सब कुछ मुझ में देखता है उसके लिए ना तो मैं कभी अद्रश्य होता हूँ और ना वैं मेरे लिए द्रश्य होता है जो योगी मुझे तथा पर प्रमात्मा की भक्ति पूर्वक्त सेवा करता है, वे हर प्रकार से मुझ में सदैय विस्तित रहता है। हे अर्जुन, वे पूर्ण योगी है, जो अपनी तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तता दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है। अर्जुन ने कहा, हे मदुसुदन, आपने जिस योग पद्यती का संग्षेप में वर्णन किया है, वे है मेरे लिए अविभारिक तता असनी हैं, क्योंकि मन चंचल तता अइस्थिर है। हे क्रिश्न, क्योंकि मन चंचल को शंखल, हठीला तता अत्यंत बल्वान हैं, अतै मुझे इसे वश्मे करना वायू को वश्मे करने से भी अधिक कठिन लगता है। भगवान श्री क्रिश्न ने कहा, हे महा बाहू कुंति पुत्र, निसंदे चंचल मन को वश्मे करना अत्यंत कठिन है, किन्तु उप्युक्त अभ्यास द्वारा, सथा विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है। जिसका मन श्रंकल है, उसके लिए आत्म साक्षातकार कठिन कार्रे होता है, किन्तु जिसका मन संयमित है और जो समुचित उपाय करता है, उसकी सफलता धूँ है, ऐसा मेरा मत है। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, उस असफल योगी की गती क्या है, जो प्रारम में शद्धा पूर्वक आत्म साक्षातकार के विदी ग्रहन करता है, किन्तु बाद में भौतिकता के कारण उससे विचलित हो जाता है, और योग सिध्धी को प्राप्त नहीं कर पाता। हे महाबाहु कृष्ण, क्या ब्रह्म प्राप्ति के माल से भ्रष्ट ऐसा व्यक्ती आध्यात्मी तथा भौतिक दोनों ही सफलताओं से चुत नहीं होता, और छिन भिन बादर की भाती विनष्ट नहीं हो जाता, जिसके फल सुरूप उसके लिए किसी लोग में कोई स्थान नहीं रहता, हे खृष्ण, यही मेरा संदे है, और मैं आप से इसे पूर्ट्या दूर करने की प्रार्ष्णा कर रहा हूँ, आपके तरिक्तन्य कोई ऐसा नहीं है, जो इस संदे को नश्ट कर सके, भगवान ने कहा, हे प्रथा पुत्र, कल्यान कार्यों में निरत योगी का न तो इस लोक में और न परलोक में ही विनाश होता है, हे मित्र, भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं होता, हसफल योगी पवित्रात्माओं के लोकों में अनेक अनेक वर्षों तक भोग करने के बाद, या तो सदाचारी पुर्षों के परिवार में, या की धनवानों के कुल में जन्म लेता है, अथवा वह ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है, जो अति बुद्धिमान है, निश्चही इस संसार में ऐसा जन्म तुरलब है, हे कुरुननदन ऐसा जन्म पाकर वह अपने पूरु जन्म की दैविक चेतना को पुनह प्राप्त क करने के उदेश्य से वह आगे उन्नती करने का प्रयास करता है। अपने पूरु जन्म की दैवी चेतना से वह ना चाहते हुए भी सुतह योग के नियमों की और आकरशित होता है। ऐसा जिग्यासु योगी शास्त्र के निष्ठानों से परेशित होता है। और जब योगी सम समस्त करमत से शुद्ध होकर सच्चि निष्ठा से आगे प्रगती करने का प्रयास करता है। तो अंत्तो गत्वा अनेका नेक जन्मों के अभ्यास के पश्चात सिद्धिलाब करके वह परम गंतव्य को प्राप्त करता है। योगी पुरुष तपस्वी से ज्यानी से तथा सकाम कर्मी से बढ़कर होता है। अतहे अरजुन तुम सभी प्रकार से योगी बनो। और समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत शद्धा पूर्वक मेरे परायान हैं। अपने अंतकरण में मेरे विशय में सोचता है। और मेरी दिद्य प्रया भक्ती करता है। वह यो अध्याए साथ भगवत ज्यान श्वी भगवान ने कहा, हे प्रथा पुत्र, अब सुनो कि तुम किस तरह मेरी भावना से पूर्वन होकर और मन को मुझ में आसक्त करके योगा भ्यास करते हुए मुझे पूर्वत या संशरहित जान सकते होए। अब मैं तुम से पूर्वत से व्यवहारिक तथा दिव्य ज्ञान कहूंगा, इसे जान लेने पर तुम्हे जानने के लिए और कुछ विशेश नहीं रहेगा। कई हजार मनुष्य में से कोई एक सिद्धी के लिए प्रयत्नशीर होता है और इस तरह सिद्धी प्राप्त करने वालों में सिविरला ही कोई एक मुझे वास्तम में जान पाता है। प्रत्वी, जल, अगनी, वायू, आकाश, मन, बुध्धी तता अहंकार ये आठ प्रकार से विभक्त मेरी अपरा प्रकृतियां हैं। इस जगत में जो कुछ भी भवति तता आध्यात्मिक है, उसकी उत्पति तता प्रलय मुझे ही जानो। हे धननजय, मुझे श्रेष्ट कोई सत्य नहीं है, जिस प्रकार मोती धागे में गुथे रहते हैं, उसी प्रकार सब कुछ मुझ पर ही आश्रित है। हे कुंति पुत्र, मैं जलका स्वाध हूं, सूरे तता चंद्रमा का प्रकाश हूं, वैदिक मंत्रों में ओंकार हूं, आकाश में ध्वनी हूं, तथा मनुष्य में सामर्थ हूं। मैं प्रत्वी की आद्य सुगंद और अगनी की उश्मा हूं, मैं समस्त जीवों का जीवन तथा तपस्वियों का तप हूं। हे प्रधापुत्र, यह जान लो कि मैं ही समस्त जीवों का आदी बीज हूँ, बुद्धिमानों की बुद्धी तथा समस्त तेजस्वी पुरुषों का तेज हूँ, मैं बलवानों का कामनाओं तथा इच्छाओं से रहित बल हूँ, हे भरत श्रेश्ट अर्जुन, मैं वह का हूँ, जो धर्म के विरुद्ध नहीं है, तुम जान लो कि मेरी शक्ति द्वारा सारे गुण प्रकट होते हैं, चाहे वे सतो गुण हो, तजो गुण हो या तमो गुण हो, एक प्रकार से मैं सब कुछ हूँ, किन्तु हूँ सुतंत्र, मैं प्रकृति के गुणों के अधीन अपितु वे मेरे अधीन है, तीन गुणों, सतो, रजो तता तमों, के द्वारा मोह गस्त ये सारा संसार, मुझ गुणा अतीत तता अविनाशी को नहीं जानता, प्रकृति के तीन गुणों वाली इस मेरी दैवी शक्ति को पार कर पाना कठिन है, किन्तु जो मेरे शरनाग हो जाते हैं, वे सरलता से इसे पार कर जाते हैं, जो निपट मूर्ख हैं, जो मनुष्यों में अधम हैं, जिनका ज्ञान माया द्वारा हर लिया गया है, तथा जो असुरों की नास्तिक प्रकृति को धारन करने वाले हैं, ऐसे दुष्ट मेरी शरन ग्रहन नहीं करते, ये जो परम ज्यानी हैं और शुद्ध भक्ति में लगा रहता है, वे सरोश्रेष्ट हैं, क्योंकि मैं उसे अत्यंत प्रिय हूँ और वे मुझे प्रिय हैं, निसंदे ये सब उदार्चित्ता व्यक्ति हैं, किन्तु जो मेरे ज्यान को प्राप्त हैं, उसे मैं अपने ही समान मा जानता हूं, वे मेरी दिव्य सेवा में तत पर रहकर, मुझे सरवोच्च उदेश्य को निश्चित रूप से प्राप्त करता है, अनेक जन्म जन्मांतर के बाद, जिसे सचमुच ग्यान होता है, वे मुझे को समस्त कारणों का कारण जानकर मेरी शरण में आता है, ऐसा महा अपने सभाव के अनुसार, पूजा के विशेश विधी विधानों का पालन करते हैं, मैं प्रतिक जीव के हिदय में परमात्मा सुरूप इस्थित हूँ, जैसे ही कोई किसी देवता की पूजा करने की इच्छा करता है, मैं उसकी शद्धा को इस्थिर करता हूँ, जिससे वहे उसी विशेश देवता की भक्ती कर सके, ऐसी शद्धा से समन्वित वहे देवता विशेश की पूजा करने का यत्न करता है, और अपनी इच्छा की पूर्ती करता है, किन्तु वास्तविक्ता तो यह है, कि ये सारे लाव केवल मेरे द्वारा प्रदत हैं, अल्प पूजा करने वाले देवलोग को जाते हैं, किन्तु मेरे भक्त अंततह मेरे परमधाम को प्राप्त होते हैं, बुद्धी ही मनुष्य मुझको ठीक से न जानने के कारण सोचते हैं, कि मैं भगवान कृष्ण पहले निराकार था, और अब मैंने इस स्वरुप को धारण किया वे अपने अपग्यान के कारण मेरी अविनाशी तथा सरवोच प्रकृति को नहीं जान पाते हैं, मैं मूर्खों तथा अलपग्यों के लिए कभी भी प्रकट नहीं हूँ, उनके लिए तो मैं अपने अंतरंगा शक्ति द्वारा आच्छादित रहता हूँ, अते वे ये न अत्मान में घटित हो रहा है और जो आगे होने वाला है, वे सब कुछ जानता हूँ, मैं समस्त जीवों को भी जानता हूँ, किन्तु मुझे कोई नहीं जानता, हे भरतवन्शी, हे शत्र विजेता, समस्त जीव जन्म लेकर इच्छा तथा गणा से उत्पन द्वंदों से म महों को प्राप्त होते हैं, जिन मनुश्यों ने पूर्व जन्मों में तथा इस जन्म में पुन्य कर्म किये हैं, और जिनके पाप कर्मों का पूर्णत उच्छे दन हो चुका है, वे महों के दन्नों से मुक्त हो जाते हैं, और वे संकल्प पूर्वक मेरी सेवा में तत्प जो जरात अथा मृत्यू से मुक्ति पाने के लिए यत्मशील रहते हैं। अध्याए आठ भगवत प्राप्ति अर्जुन ने कहा हे भगवान हे पुरिशोत्तम ब्रह्म क्या है आत्मा क्या है सकाम कर्म क्या है ये भौति जगत क्या है तता देवता क्या है क्रिपा करके यह सब मुझे बताईए ये मदुसुदन यग्यकर स्वामी कौन है और वह शरीर में कैसे रहता है और मृत्यू के समय भक्ति में लगे रहने वाले आपको कैसे जान पाते हैं। भगवान ने कहा अभिनाशी और दिवे जीव ब्रह्म कहलाता है और उसका नित्य सुभाव अध्यात्म या आत्म कहलाता है। जीवों के भौतिक शरीर से सम्मंदित गतिविधी कर्म या सकाम कर्म कहलाती है। ये देहधारियों में श्रेश्ट निरंतर परिवर्तन शील यह भौतिक प्रकृति अधिभूत कहलाती है। भगवान का विराट रूप जिसमें सूरे तता चंद्र जैसे समस्त देवता सम्मलित हैं अधिदैव कहलाता है। तता पत्तेक देहधारी के हिदय में परमात्ना स्वरूप इस्थित मैं परमेश्वर अधियग्य कहलाता ह। और जीवन के अंत में जो केवल मेरा इस्वर्ण करते हुए शरीर का त्याग करता है वह तुरंत मेरे सुभाव को प्राप्त करता है। इसमें रंच मात्र भी संदे नहीं है। एकुंति पुत्र शरीर्ट्याक्ते समय मनुष्य जिस जिस भाव का स्वन्न करता है वह उस उस भाव को निश्चित रूप से प्राप्त होता है। अतेव हे अर्जुन तुम्हे सदैव कृष्ण रूप में मेरा चिंतन करना चाहिए और साथ ही युद्ध करने के करतवे को भी पूरा करना चाहिए। अपने कर्मों को मुझे समर्पित करके तथा अपने मन एवं बुद्धी को मुझ में इस्थिर करके तुम निश्चित रूप में मेरा ध्यान करता है वह मुझे को अवश्य ही प्राप्त होता है। मनुष्य को चाहिए कि परम पुरुष का ध्यान सरवग्य, पुरातन, नियंता, लगुतम से भी लगुतर, प्रतेक का पालन करता, समस्त भौतिक बुद्धी से परे, अचिंते, तता नित्य और इस भौतिक प्रक्रति से परे, दिव्य रूप हैं। मृत्य के समय जो व्यक्ति अपने प्राण को भवों के मध्य स्थिर कर लेता है और योग शक्ति के द्वारा, अविचरित मंग से, पूर्ण भक्ति के साथ, परमेश्वर के स्मरण में अपने को लगाता है, वह नि प्वेश करते हैं, ऐसे सिद्धी की इच्छा करने वाले ब्रमचरे वृत का भ्यास करते हैं, अब मैं तुम्हे वहविदी बताऊंगा, जिससे कोई भी देखती मुक्ति लाप कर सकता है। इस योगा भ्यास में सिथ होकर तथा अक्षरों के परमसे योग यानी ओंकार का उचारन करते हुए, यदि कोई भगवान का चिंतन करता है और अपने शरीर का प्याक करता है, तो वह निश्चत रूप से आध्यात्मिक लोकों को जाता है। हे अरजुन, जो अनन्य भाव से निरंतर मेरा इस्वरन करता है, उसके लिए मैं सुलब हूँ, क्योंकि वह मेरी प्राप्त हो चुकी होती है। इस जगत में सर्वोच लोग से लेकर निम्नतर सारे लोग दुखों के घर हैं, जहां जन्म तथा मरण का चक्कर लगा रहता है। किन्तु हे कुंति पुत्र जो मेरे धाम को प्राप्त कर लेता है, वे फिर कभी जन्म नहीं लेता। के शुबारम में सारे जीव अव्यक्त अवस्था से व्यक्त होते हैं और फिर जब रात्री आती है तो वे पुना अव्यक्त में विलीन हो जाते हैं। जब जब ब्रह्मा का दिन आता है तो सारे जीव प्रकट होते हैं और ब्रह्मा की रात्री होते ही असहायवत विलीन हो इसके अतरिक्त एक अन्य अव्यक्त प्रकृती है जो शाश्वत है और इस व्यक्त तता अव्यक्त पदार्थ से परे है यह परा और कभी नाश न होने वाली है जब इस संसार का सब कुछ लए हो जाता है तब भी उसका नाश नहीं होता जिसे वेदांती अप्रकृत तता अविनाशी बताते हैं जो परम गंतव्य है जिसे प्राप्त कर लेने पर कोई वापस नहीं आता वही मेरा परम धाम है भगवान जो सबसे महान है अनन्य भक्ति द्वारा ही प्राप्त किये जा सकते हैं यद्यपी वे अपने धाम में कालों को बताऊंगा जिनमें इस संसार से प्रयान करने के बाद योगी पुने आता है अथवा नहीं आता जो पर ब्रम की ज्याता है वे अग्मी देव के प्रभाव में प्रकाश में दिन के शुवक्षन में शुक्लपक्ष में या जब सूर्य उत्तरायन में रहता है पक्ष में या सूरे के दक्षिनायन रहने के छे महीनों में दिवंगत होता है, वह चंद्र लोग को जाता है, किन्तु वहां से पुन्हें चला आता है। इन दोनों मारगों को जानते हैं, किन्तु वे महोगरस्त नहीं होते, अते तुम भक्ति में सदैविस्ते रहो। जो व्यक्ति भक्ति मार्ग स्विकार करता है, वह वेदाध्यन, तपस्या, दान, दार्शनिक तथा सकाम कर्म करने से प्राप्त होने वाले फलों से वंचित नह ताहर। अध्याय नो, परम गुहिय ज्यान यह परम शुद्ध है और चूंकि यह आत्मा की प्रत्यक्ष अनुभूती कराने वाला है, अते है धर्म का सिध्धान्थ है, यह अविनाशी है और अत्यंत सुखपूरवक संपन्न किया जाता है। यह परंतप, जो लोग भक्ती में शद्धा नहीं रखते, वे मुझे प्राप्त नहीं कर पाते। अतेहवे इस भोते जगत में जन्मम्रत्य के मार्ग पर वापिस आते रहते हैं। अंश नहीं हूँ, क्योंकि मैं स्रष्टी का कारण स्वरूप हूँ। जिस प्रकार सर्वत्र प्रवहमान प्रबलवायू सदैवाकाश में स्थित रहती है, उसी प्रकार समस्त उत्पन प्राणियों को मुझे में इस्थित जानो। एक उन्ती पुत्र, कल्प कांत होने पर सारे प्राणी मेरी प्रकृती में प्रवेश करते हैं। और अन्य कल्प के आरंब होने पर मैं उन्हें अपनी शक्ती से पुन्हें उत्पन करता हूँ। संपूर्ण विराट जगत मेरे अधीन है। यह मेरी इच्छा से बारंबार सुतह प्रकट होता रहता है और मेरी ही इच्छा से अंत में विनश्ट होता है। यह धनंजय यह सारे कर्म मुझे नहीं बांध पाते हैं। मैं उदासीन की भाती इन सारे भौतिक कर्मों से सदय विरक्त रहता हूँ। हे कुंति पुत्र यह भौतिक प्रकर्ती मेरी शक्तियों में से एक है और मेरी अध्यक्षता में कारे करती है जिससे सारे चर तथा अचर प्राणी उत्पन्न होते हैं। इसके शासन में यह जगत बारंबार सजित और विनश्ट होता रहता है। जब मैं मनुष्य रूप में अवतरित होता हूँ तो मूर्ख मेरा उपहास करते हैं। वे मुझ परमेश्वर के दिव्य सभाव को नहीं जानते। जो लोग इस प्रकार मोहगरस्थ होते हैं वे आसुरी तथा नास्रिक विचारों के प्रतियाक्रश्ट रहते हैं। इस मोहगरस्थ अवस्था में उनकी मुक्तियाशा, उनके सकाम कर्म तथा ज्यान का नुशीलन सभी निश्वल हो जाते हैं। हे पार्थ मोहमुक्त महात्मजन दैवी प्रकृति के संरक्षन में रहते हैं। वे पूर्णतह भक्ति में निमगन रहते हैं क्योंकि वे मुझे आदी तथा विनाशी भगवान के रूप में जानते हैं। ये महात्मा मेरी महिमा का नित्य कीर्टन करते हुए, दड़ संकल्प के साथ प्रयास करते हुए, मुझे नमस्कार करते हुए, भक्ति भाव से निरंतर मेरी पूजा करते हैं। अन्य लोग जो ग्यान के अनुशिलन द्वारा यग्य में लगे रहते हैं, वे भगवान की पूजा उनके अद्वय रूप में, विविद रूपों में, तथा विश्वय रूप में करते हैं। किन्तु मैं ही कर्मकांड, मैं ही यग्य, पितरों को दिया जाने वाला तरपण, आउशधी, दिव्य ध्वनी, घी, अगनी तथा आहुती हूँ। मैं इस ब्रह्मान का पिता, माता, आश्रय तथा पिता मह हूँ। मैं गे, शुद्धी करता तथा ओंकार हूँ। मैं रिगवेद, सामवेद तथा यजुर्वेद भी हूँ। मैं ही लक्षय, पालन करता, स्वामी, साक्षी, धाम, शरणिस्थली तथा त्यंत प्रिय मित्र हूँ। मैं स्रिष्टी तथा प्रलय, सबका आधा, आश्रय तथा अविनाशी बीज भी हूँ। हे अर्जुन, मैं ही ताप्रदान करता हूँ और वर्षा को रोगता तथा लाता हूँ। मैं अम्रत्व हूँ और साक्षा अत्मरत्यू भी हूँ। आत्मा तथा पदात दोनों मुझही में हैं। जो वेदू का ध्यन करते तथा सोम्रस का पान करते हैं, वे स्वर्ग प्राप्ति की गवेशना करते हुए अप्रित्यक्ष रूप से मेरी पुजा करते हैं। वे पाप कर्मों से शुद्ध होकर इंद्र के पवित्र स्वर्गिक धाम में जन्म लेते हैं, जहां वे देवताओं का सा आनंद भोगते हैं। इस प्रकार जब वे विस्तित स्वर्गिक इंद्रिय सुप को भोग लेते हैं और उनके पुन्य कर्मों के फल शीन हो जाते हैं तो वे इस मृत्यु लोक में पुन्ह लोटाते हैं। इस प्रकार जो तीनों वेदों के सिध्धानतों में दड़ रहकर इंद्रिय सुप की गवेशना करते हैं उन्हें जन्म मृत्युक का चक्र ही मिल पाता है। किन्तु जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिव्य सरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मेरी पुजा करते हैं। उनकी जो आवशकताएं होती हैं उन्हें मैं पूरा करता हूँ और जो कुछ उनके पास है उसकी रक्षा करता हूँ। एक उन्ति पुत्र जो लोग अन्य देवताओं के भक्त हैं और उनकी शद्धा पूरवक पुजा करते हैं। वास्तव में वे भी मेरी ही पुजा करते हैं किन्तु वे यह तूटी पूरवक धंसे करते हैं। मैं ही समस्त्य यग्यों का एक मास्त्र भोकता तथा स्वामी हूँ। अत्य जो लोग मेरे वास्तविक दिव्य सभाव को नहीं पहचान पाते वे नीचे गिर जाते हैं। जो देवताओं की पुजा करते हैं वे देवताओं के बीच जन्म लेंगे। जो पित्रों को पूचते हैं वे पित्रों के पास जाते हैं। जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं, वे उन्हीं के बीच जन्म लेते हैं, और जो मेरी पुजा करते हैं, वे मेरे साथ निवास करते हैं। यदि कोई प्रेम तथा भक्ति के साथ मुझे पत्र, पुष्प, फल या जल प्रदान करता है, तो मैं उसे सुईकार करता हूँ। हे कुंति पुत्र तुम जो कुछ करते हो जो कुछ खाते हो जो कुछ अर्पित करते हो या दान देते हो और जो भी तपस्या करते हो उसे मुझे अर्पित करते हुए करो इस तरहे तुम कर्म के बंधन तथा इसके शुभाशुब फलों से मुक्त हो सकोगे इस सन्यास योग मे अपने चित्त को इस्तिर करके तुम मुक्त होकर मेरे पास आ सकोगे मैं नहीं तो किसी से द्वेश करता हूँ नहीं किसी के साथ पक्षपात करता हूँ मैं सबों के लिए संभाव हूँ किन्तु जो भी भक्ति पूर्वक मेरी सेवा करता है वह मेरा मित्र है, मुझ में इस्तित रहता है और मैं भी उसका मित्र हूँ यदि कोई जगन्य से जगन्य कर्म करता है किन्तु यदि वह भक्ति में रत रहता है तो उसे साधू मानना चाहिए क्योंकि वह अपने संकल्प में अडिक रहता है वह तुरंत धर्मात्ना बन जाता है और इस्थाई शांती को प्राप्त होता है हे कुंति पुत्र निडर होकर घोशना कर दो कि मेरे भक्त का कभी विनाश नहीं होता है ये पार्ट जो लोग मेरी शरण ग्रहन करते हैं वे भले ही निम्न जन्माइस्त्री वैश्य तता शूद्र क्यों नहों वे परमधाम को प्राप्त करते हैं फिर धर्मात्मा ब्रहमनों भक्तों तता राज रिश्यों के लिए तो कहना ही क्या है अतै इस शनिक दुख में संसार में आ जाने पर मेरी प्रेमा भक्ति में अपने आप को लगाओ अपने मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ मेरे भक्त बनो मुझे नमस्कार करो और मेरी ही पूजा करो इस प्रकार मुझ में पूर्ण तया तरलीन होने पर तुम निश्चित रूप से मुझ को प्राप्त होगे। अध्याए दस श्री भगवान का आश्वर्य श्री भगवान ने कहा, हे महा बाहु अर्जुन और आगे सुनो, चुनकि तुम मेरे प्रिय सखा हो, हते मैं तुम्हारे लाप के लिए ऐसा ज्ञान प्रदान करूँगा, जो अभी तक मेरे द्वारा बताए गए ज्ञान से श्रेष्ट होगा, न तो देवतागण मेरी उत्पत्ती या इश्वर्य को जानते हैं, और ना महर्शी गण ही जानते हैं, क्योंकि मैं सभी प्रकार से देवताओं और महर्शियों का भी कारण स्वरूप हूँ, जो मुझे अजन्मा, अनादी, समस्त लोकों के स्वामी के रूप में जानता है, मनुश्यों में केवल वही, मोहरहित और समस्त पापों से मुक्त होता है, बुद्धी, ज्यान, संशय तता मोह से मुक्ती, शमाभाव, सत्यता, इंद्रिय निग्रह, मन निग्रह, सुख तता दुख, जन्म, मृत्यु, भय, अभय, अहिंसा, समता, तुष्टी, तप, दान, यश तता अपयश, जीवों के ये विविद गुण, मेरे ही द्वारा उत्पन्न हैं, सत्रिशिगन तथा उनसे भी पूर्व, चार अन्य महर्शी, एवं सारे मनु, सब मेरे मन से उत्पन्न हैं, और विभिन लोकों में निवास करने वाले सारे जीव, उनसे अवतरित होते हैं, जो मेरे इस एश्वर्य तथा योग से पूर्णते आश्वस्त है, वह मेरी अनन्य भक्ति में तत्पर होता है, इसमें तनिक पिसंदेह नहीं हैं, मैं समस्त आध्यात्मिक तथा भौतिक जगतों का कारण हूँ, प्रत्येक वस्तो मुझही सिभूत है, जो बुद्धिमान यह भली भाती जानते हैं, वे मेरी प्रेमा भक्ति में लगते हैं, तता हिर्दय से पूरी तरह मेरी पूजा में तत्पर होते हैं, मेरे शुद्ध भक्तों के विचार मुझ में वास करते हैं, उनके जीवन मेरी सेवा में अर्पित रहते हैं, और वे एक दूसरे को ज्यान प्रेम पूर्वक मेरी सेवा करने में निरंतर लगे रहते हैं, उन्हें मैं ज्ञान प्रदान करता हूँ, जिसके द्वारा वे मुझ सक आ सकते हैं। मैं उन पर विशेश क्रिपा करने के हेतू उनके हिदर्व में वास करते हुए ज्ञान के प्रकाश्मान दीपक के द्वारा अज्ञान जन्य अंधकार को दूर करता हूँ, अर्जुन ने कहा, आप परम भगवान, परम धाम, परम पवित्र, परम सत्य हैं, आप नित्य, दिव्य, आदिपुरुष, अजन्मा तथा महानतम हैं, नारद, असित, देवल तथा व्यास जैसे रिशी आपके सत्य की पुष्टी करते हैं, और अब आप स्वयं भी मुझ से प्रकट कह रहे है हे कृष्ण, आपने मुझ से जो कुछ कहा है, उसे मैं पूर्ट या सत्य मानता हूं, हे प्रभु, न तो देवतागण, ना सुरगण ही आपके स्वरूख को समस सकते हैं, हे परम पुरुष, हे सब के उद्गम, हे समस्त प्राणियों के स्वामी, हे देवों के देव, हे ब् आत्र आप ही अपने को अपनी अंतरंगा शक्ति से जानने वाले हैं, कृपा करके विस्तार पूर्वक मुझे अपने उन देवी आश्वर्यों को बताएं, जिनके द्वारा आप इन समस्त प्राणियों में व्याप्त हैं, हे क्रिश, हे परम योगी, मैं किस तरह आपका नि अश्वर्य तथा योग शक्ति का वर्नन करें, मैं आपके विशय में सुनकर कभी त्रप्त नहीं होता हूँ, क्योंकि जितना ही आपके विशय में सुनता हूँ, उतना ही आपके शब्द अमृत को चखना चाहता हूँ, श्री भगवान ने कहा, हां, अब मैं तुम से अपन मुख्य मुख्य वैभव युक्त रूपों का वर्णन करूँगा क्योंकि हे अर्जुन मेरा इश्वर्य असीन है। हे अर्जुन मैं समस्त जीवों के हिदयों में इस्थित परमात्मा हूं। मैं ही समस्त जीवों का आदी मध्य तथा अंत हूं। मैं आदित्यों में विष्णू, प्रकाशों में तेजस्वी सूर्य, मरूतों में मरिची तथा नक्षत्रों में चंद्रमा हूँ, मैं वेदों में सामवेद हूँ, देवों में स्वर्ग का राजा इंद्र हूँ, इंद्रियों में मन हूँ, तथा समस्त जीवों में जीवनी मैं समस्त रुद्रों में शिव हूँ, यक्षों तथा राक्षसों में संपत्ति का देवता कुबेर हूँ, वस्वों में अग्नी हूँ और समस्त परवतों में मेरू हूँ हे अरजुन, मुझे समस्त पुरोहितों में मुख्य पुरोहित प्रहस्पती जानो, मैं ही समस्त सेना नायकों में कार्की कय हूँ, और समस्त जलाशयों में समुत्र हूँ, मैं महर्शियों में भुगु हूँ, वानी में दिव्य ओंकार हूँ, समस्त यग्यों में पवित्र न देवर्शियों में नारद हूँ, मैं गंधरवों में चित्रत हूँ, और सिद्ध पुरुषों में कपिल मुनी हूँ, घोडों में मुझे उच्च इश्रवा जानो, जो अम्रत के लिए समुद्र मन्थन के समय उत्पन हुआ था, गजराजों में मैं अईरावत हूँ, और मनुश्यों में राजा हूँ, मैं हतियारों में वज्र हूँ, गायों में सुर्भी, संत्ति उत्पत्ति के कारणों में प्रेम का देवता काम देव, तथा सर्पों में वासुकी हूँ, अनेक फण वाले नागों में मैं अनन्त हूँ, और जल्चरों में वरुण देव हूँ, मैं पितरों में अर्यमा हूँ, तथा नियमों के निर्वाहकों में मैं मित्युराज लम हूँ, दैत्यों में मैं भक्त राज प्रहलाद हूँ, दमन करने वालों में काल हूँ, पशों में सिंग हूँ, तथा पक्षियों में गरुण समस्त पवित्र करने वालों में मैं वायू हूँ, शस्त्र धारियों में राम, मचलियों में मगर तथा नदियों में गंगा हूँ हे अरजुन, मैं समस्त स्रिष्टियों का आदी, मध्य और अंत हूँ, मैं समस्त विद्याओं में अध्यात्म विद्या हूँ, और तरक शास्त्रियों में मैं निर्नायक सत्य हूँ, अक्षरों में मैं अकार हूँ, और समासों में दुंद समास हूँ, मैं शाश्वत काल भी मैं सर्वभक्षि मृत्यू हूँ और मैं ही आगे होने वालों को उत्पन करने वाला हूँ इस्त्रियों में मैं कीर्ती, श्री, वाक, इस्मृती, मेगा, दृती तथा शमा हूँ मैं सामवेत के गीतों में ब्रहत साम हूँ और छंदों में गायत्री हूँ समस्त महीनों में मैं मार्गशीश तथा समस्त रितों में फूल खिलाने वाली वसंत रितो हूँ मैं छलियों में जुआ हूँ और तेजस्यों में तेज हूँ मैं विजय हूँ साहस हूँ और बलवानों का बल हूँ मैं विश्णी वंशियों में वासुदेव और पांडवों में अर्जुन हूँ मैं समस्त मुनियों में व्यास थथा महान विचारकों में उष्णा हूँ अराजकता का दमन करने वाले समस्त साधनों में से मैं दंड हूँ और जो विजय क्या कांख्षी हैं उनकी मैं नीती हूँ रहस्यों में मैं मोन हूँ और बुधिमानों में मैं ज्ञान हूँ यही नहीं है अरजुन मैं समस्तु स्रिष्टी का जनक वीज हूँ ऐसा चर्त अथा चर कोई भी प्राणी नहीं है जो मेरे बिना रह सके हे परंतप मेरी दैवी विभूतियों का अंत नहीं हैं मैंने तुम से जो कुछ कहा वह तो मेरी अनंत विभूतियों का संकेत मात्र है तुम जान लो कि सारा एश्वर्य, संदर्य तथा ते जस्वी स्रिष्टियां मेरे तेज के एक इस्फुलिंग मात्र से उद्भूत है किन्तु है अरजुन इस सारे विशद ज्यान की आवशक्ता क्या है मैं तो अपने एक अंश मात्र से संपून ब्रह्मान में व्याप्त होकर इसको धारण करता हूँ अध्याय ग्यारे विराट रूप अरजुन ने कहा आपने जिन अत्यंत गुहिये अध्यात्मिक विशयों का मुझे उपदेश दिया है उसे सुनकर अब मेरा मोहद्दूर हो गया है हे कमलनयन मैंने आपसे प्रत्येग जीव की उत्पत्ती तथा लई के विशय में विस्तार से सुना है और आपकी अक्ष महिमा का अनुभव किया है हे पुरुशोत्तम हे परमेश्वर जद्यपी आपको मैं अपने समक्षाप के द्वारा वर्नित आपके वास्तविक रूप में देख रहा हूँ किन्तु मैं है देखने का इच्छुख हूँ कि आप इस द्रश्य जगत में किस प्रकार प्रविश्टु हुए है मैं आपके उसी रूप का दर्शन करना चाहता हूँ हे प्रभु हे योगेश्वर यदि आप सोचते हैं कि मैं आपके विश्व रूप को देखने में समर्थ हो सकता हूँ तो कृपा करके मुझे अपना सीम विश्व रूप दिखलाईए भगवान ने कहा हे अर्जुन हे पार्थ अब तुम मेरे यश्वर्य को सैक्णों हजारों प्रकार के दैवी तथा विविद रंगों वाले रूपों को देखो हे भारत लो तुम आदित्यों वस्वों रुद्रों अश्वनी कुमारों तथा अन्य देवताओं के विभिन रूपों को यहां देखो तुम ऐसे अनेक आश्चर्य में रूपों को देखो जिने पहले किसी ने न तो कभी देखा है ना सुना है हे अर्जुन तुम जो भी देखना चाहो उसे तप्षण मेरे इस शरीर में देखो तुम इस समय तथा भवश्य में भी जो भी देखना चाहते हो उसको यह विश्वरूप दिखाने वाला है यहां एकी स्थान पर चर अचर सब कुछ है किन्तु तुम मुझे अपनी नाखों से नहीं देख सकते अतह मैं तुम्हें दिव्य आँखे दे रहा हूँ अब मेरे योग एश्वर्य को देखो संजय ने कहा हे राजा इस प्रकार कहकर महायोग एश्वर भगवान ने अर्जुन को अपना विश्वरूप दिखलाया अर्जुन ने उस विश्वरूप में असंख्य मुख असंख्य नेत्र तथा असंख्य आश्चर में द्रश्य देखे यह रूप अनेक दैवी आभूशनों से अलंकृत था और अनेक दैवी हत्यार उठाए हुए था यह दैवी मालाएं तथा वस्त्र धारण किये था और उस पर अनेक दिव्य सुगंधिया लगी थी सब कुछ आश्चर्य में तेजमय असीम तथा सर्वत्र व्याप्त था यदि आकाश में हजारों सूर्य एक साथ हुदे हों तो उनका प्रकाश शायद परमपुरुष के इस विश्वरूप के तेज की समता कर सके उस समय अर्जुन भगवान के विश्वरूप में एक ही स्थान परिस्थित हजारों भागों में विभक्त ब्रह्मान के अनंत अंशों को देख सका तब मोह ग्रस्तेवे माश्चरे चकित रोमान चित्वे अर्जुन ने प्रणाम करने के लिए मस्तक जुकाया और वहाद जोड़कर भगवान से प्लार्षना करने लगा अर्जुन ने कहा हे भगवान कृष्ण मैं आपके शरीर में सारे देवताओं तथा अन्य विविद जीवों को एक अत्र देख रहा हूँ मैं कमलपरासीन ब्रह्मा शिवजी तथा समस्त रिशियों एवं दिव्य सर्पों को देख रहा हूँ हे विश्वेश्वर हे विश्वरूप मैं आपके शरीर में अनेकानेक हाथ पेट मुह तथा आँखे देख रहा हूँ जो सर्वत्र पहले हैं और जिनका अंत नहीं है आप में न अंत दीखता है न मध्य और न आदी आपके रूप को उसके चका चौन तेज के कारण देख पाना कठिन है क्योंकि वह प्रज्जुलित अगनी की भाती अत्वा सूर्य के अपार प्रकाश की भाती चारो और फैल रहा है तो भी मैं इस सेजो में रूप को सरवत्र देख रहा हूँ जो अनेक मुकुटों गदाओं तथा चक्रों से विभूशित है आप परम आद्य गेवस्तु हैं आप इस ब्रमान के परमाधार हैं आप अव्य तथा पुरान पुरुश हैं आप सनातन धर्म के पालग भगवान हैं यही मेरा मत है आप आदी, मध्य तथा अंत से रहित हैं आपका यश अनंत है आपकी असंग के भुजाएं हैं और सूरे तथा चंद्रमा आपकी आखें हैं मैं आपके मुख से प्रज्वलित अगनी निकलते और आपके तेज से इस संपूर्ण ब्रह्मान को जलते हुए देख रहा हूँ यज़ जब भी आप एक हैं किन्तु आप आकाश सथा सारे लोकों एवम उनके बीज के समस्त अवकाश में व्याप्त हैं ए महापुरुष आपके इस उद्बुद तथा भयानक रूप को देख कर सारे लोक भैभीत हैं देवों का सारा समूह आपकी शरण ले रहा है और आप में प्रवेश कर रहा है उन में से कुछ अत्यंत भैभीत होकर हाद जोड़े आपकी प्रार्थना कर रहे हैं महर्शियों तथा सिद्धों के समूह कल्यान हो कहकर वेदिक स्तोत्रों का पाठ करते हुए आपकी सुति कर रहे हैं शिव के विविद रूप, आदित्यगण, वसू, साध्य, विश्वदेव, दोनों अश्वनी कुमार, मरूदगण, पित्रगण, गंधर्व, यक्ष, असुर, तथा सिद्ध देव सभी आपको आश्चर पूर्वक देख रहे हैं हे महाबाहू, आपके इस अनेक मुख, नेत, बाहू, जंगा, पाउ, पेट, तथा भयानक दातों वाली विराट रूप को देखकर, देवतागण सहित सभी लोग अत्यंत विचलित हैं, और उन्हीं की तरह मैं भी हूँ हे सरव्यापी विष्णू, नाना जोतिर में रंगों से युप्त, आपको आकाश का इस पर्ष करते, मुख फैलाए, तथा बड़ी-बड़ी चमकती आँखे निकाले देखकर, भय से मेरा मन विचलित है, मैं ने तो धैरे धारण कर पा रहा हूँ, ने मांसिक संतुलं ही प मुझ पर पसंद हो, मैं इस प्रकार से आपके प्रलयागनी सरूप मुखों को तथा विकराल दांतों को देखकर, अपना संतुलं नहीं रख पा रहा, मैं सब और से महों ग्रस्त हो रहा हूँ, तृतुराश्ट्र के सारे पुत्र, अपने समस्त सहायक राजाओं सहित, तथ भीष्म, द्रोन, कर्ण, एवं हमारे प्रमुक योद्धा भी आपके विकराल मुख में प्रवेश कर रहे हैं, उन में से कुछ के शिरों को तो मैं आपके दातों के बीच चूनित हुआ देख रहा हूँ, जिस प्रकार नदियों की अनेक तरंगे समुद्र में प्रवेश कर रहे हैं, मैं समस्त लोगों को पूर्ण वेख से आपके मुख में उसी प्रकार प्रविश्ट होते देख रहा हूँ, जिस प्रकार पतिंगे अपने विनाश के लिए प्रज्वलित अगनी में कूद पड़ते हैं, हे विष्णु, मैं देखता हूँ कि आप अपने दाति किर्णो सहित प्रकट हो रहे हैं, हे देवेश, कृपा करके मुझे बतलाईए, कितने उग्रूप में आप कौन हैं, मैं आपको नमस्कार करता हूँ, कृपा करके मुझ पर प्रसंध हूँ, आप अधी भगवान हैं, मैं आपको जानना चाहता हूँ, क्योंकि मैं नही जान पा रहा हूं कि आपका प्रयोजन क्या है भगवान ने कहा समस्त जगतों को विनश्ट करने वाला काल मैं हूं और मैं यहां समस्त लोगों का विनाश करने के लिए आया हूं तुम्हारे सिवा दोनों पक्षों के सारे योध्धा मारे जाएंगे अथे उठो लड़ने के मेरे तैयार हो और यशर जित करो अपने शत्रों को जीत कर संपन्न राज्य का भोग करो ये सब मेरे द्वारा पहले ही मारे जा चुके हैं और हे सव्यसाची तुम तो युद्ध में केवल निमित मात्र हो सकते हो द्रौन, भीष्प, जैद्रत, कर्ण तथा अन्यमहान यु युद्ध करो, युद्ध में तुम अपने शत्रों को परास करोगे। संजय ने धुत्राष्ट से कहा, हे राजा, भगवान के मुक से इन वचनों को सुनकर कांपते हुए अर्जुन ने हाथ जोड़कर उन्हें बारंबार नमस्कार किया, फिर उसने भैबीत होकर अवरु पुद्ध स्वर में कृष्ण से इस प्रकार कहा, अर्जुन ने कहा, हे रिशिकेश, आपके नाम के श्रवन से संसार हरशित होता है और सभी लोग आपके प्रति अनुरक्त होते हैं, यद्यपि सिद्ध पुरुष आपको नमस्कार करते हैं, किन्तु असुर्गन भैबीत ह और इधर उधर भाग रहे हैं, यह ठीक ही हुआ है, हे महात्मा, आप ब्रम्मा से भी बढ़कर हैं, आप आदी स्रश्टा हैं, तो फिर वे आपको सादर नमस्कार क्यों न करें, हे अनंत, हे देवेश, हे जगनिवास, आप परम स्रोत, अक्षर, कारणों के कारण, तथा इ जानने वाले हैं, और आप ही वह सब कुछ हैं, जो जानने योग्य हैं, आप भोतिक गुणों से परे परम आश्रे हैं, हे अनंत रूप, यह संपूर्ण द्रश्य जगत आप से व्याप्त है, आप वायू हैं, तथा परम नियंता भी हैं, आप अगनी हैं, जल हैं, तथा च आपको आगे, पीछे, तथा चार ओर से नमस्कार है, हे असीम शक्ती, आप अनंत पराक्रम के स्वामी हैं, आप सर्व व्यापी हैं, अतया आप सब कुछ हैं, आपको अपना मित्र मानते हुए, मैंने हट पूर्वक आपको हे कृष्ण, हे यादव, हे सखा जैसे संबोधनों से पुकारा है, क्योंकि मैं आपकी महिमा को नहीं जानता था, मैंने मूर्तवश या प्रेमवश जो कुछ भी किया है, कृपया उसके लिए मुझे शमा कर दें, यही नहीं, मैंने कई बार आराम करते समय, एक साथ लेटे हुए, या साथ साथ खाते या बैठे हुए, कभी केले, तो कभी अनेक मित्रों के समक्ष आपका नादर किया है, हे अच्युत, मेरे इन समस्त अपराधों को शमा करें, आप इस चर तथा अचर संपूर्ण द्रश्य जगत के जनक हैं, आप परम पूज्य महान आध्यात में गुरु हैं, न तो कोई आपके तुल्य है, नहीं कोई आपके समान हो सकता है, हे अतुल्य शक्ति वाले प्रभू, भला तीनों लोकों में आप से बढ़कर कोई कैसे हो सकता है, आप प्रत्येक जीव द्वारा पूजनिय भगवान हैं, अतह मैं गिरकर साधर प्रणाम करता हूं, और आपकी कृपा की याचना करता हूं, जि प्रकार आप कृपा करके मेरी तुटियों को सहन कर लें, पहले कभी न देखे गए, आपके इस विराट रूप का दर्शन करके मैं पुलकित हो रहा हूं, किन्तु साथ ही मेरा मन भैबीत हो रहा है, अतहे आप मुझ पर कृपा करें, और हे देवेश, हे जगन निवास, हे सहस्त्र भुझ भगवान, मैं आपके मुकृटधारी चतुर भुझ रूप का दर्शन करना चाहता हूं, जिसमें आप अपने चारो हाथों में शंक, चक्र, गदा तथा पद्म धारन किये उए हों, मैं उसी रूप को देखने की इच्छा करता हूं। भगवान ने कहा, हे अर्जुन, मैंने प्रसंद होकर अपनी अंतरंगा शक्ति के बल पर तुम्हें इस संसार में अपने इस परम विश्व रूप का दर्शन कराया है, इसके पूरवन्य किसी ने इस असीम तथा तेजों में आदी रूप को कभी नहीं देखा था। हे कुरुशेष्ट, तुम से पूरु मेरे इस विश्व रूप को किसी ने नहीं देखा, क्योंकि मैं न तो वेदा ध्यन के द्वारा, न यग्य, दान, पुन्य या कठिन तपस्य के द्वारा इस रूप में, इस संसार में देखा जा सकता हूँ। तुम मेरे इस भयानक रूप को देखकर अत्यंत विचलित एवं मोहित हो गए हो, अब इसे समाप्त करता हूँ, हे मेरे भक्त, तुम समस्त्र चिन्ताओं से पुन्य मुक्त हो जाओ, तुम शांत चित्त से अब अपना इच्छत रूप देख सकते हो। संजय ने धृतराष्ट से कहा, अरजुन से इस प्रकार कहने के बाद भगवान कृष्ण ने अपना अस्लिच चतुर भूज रूप प्रकट किया, और अंत में दो भुजाओं वाला अपना रूप प्रदर्शित करके भैभीत अरजुन को धैरे बनाया। जब अरजुन ने कृष्ण को उनके आदी रूप में देखा तो कहा, हे जनार्दन, आपके इस अतियी सुंदर मानवी रूप को देखकर मैं अब इस्थिर चिक्त हूँ और मैंने अपनी प्राकर तवस्था प्राप्त कर ली है। श्री भगवान ने कहा, हे अरजुन, तुम मेरे जिस रूप को इस समय देख रहे हो, उसे देखपाना अत्यंत दुश्कर है, यहां तक की देवता भी इस अत्यंत प्रियरूप को देखने की ताक में रहते हैं। तुम अपने दिव्य नेत्रों से जिस रूप का दर्शन कर रहे हो, उसे न तो वेदाध्यन से, न कठिन तपस्या से, न दान से, न पूजा से ही जाना जा सकता है। कोई इन साधनों के द्वारा मुझे मेरे रूप में नहीं देख सकता। हे अरजुन, केवल अनन्य भक्ति द्वारा मुझे उस रूप में समझा जा सकता है, जिस रूप में मैं तुम्हारे समक्ष खड़ा हूँ, और इसी प्रकार मेरा साक्षा दर्शन भी किया जा सकता है, केवल इसी विधी से तुम मेरे ग्यान के रहस्य को पा सकते हो। हे अरजुन, जो व्यक्ति सकाम कर्मों तथा मनोधर्म की कलमत से मुक्त होकर मेरी शुद्ध भक्ति में ततपर रहता है, जो मेरे लिए ही कर्म करता है, जो मुझे ही जीवन लक्ष समझता है और जो प्रतेग जीर से मैत्री भाव रखता है, वह निश्च ही मुझे प्राप अरजुन ने पूछा, जो आपकी सेवा में सदयर्तत पर रहते हैं, या जो अव्यक्त निर्विशेश ब्रह्म की पुजा करते हैं, इन दोनों में से किसे अधिक पूर्ण माना जाए? श्री भगवान ने कहा, जो लोग अपने मन को मेरे साका रूप में एकाग्र करते हैं, और अत्यन्त शद्धा पूर्वक मेरी पूजा करने में सदैव लगे रहते हैं, वे मेरे द्वारा परम सिद्ध माने जाते हैं, लेकिन जो लोग अपने इंद्रियों को वश में करके तथा सबों के प्रति संभाव रखकर परम सक्ते की निराकार कल्पना के अंतरगत उस अव्यक्त की पूरी तरह से पूजा करते हैं, जो इंद्रियों के अनभूती के परे है, सर्व व्यापी है, अकल्पनीय है, अपरिवर्तनीय है, अचल्त ताध्रू है, वे समस्त लोगों के कल्यान में सनलगन रहकर अंततहा मुझे प्राप्त करते हैं, जिन लोगों के मन पर मेश्वर के अव्यक्त निराकार सुरूप के प्रतिया सकते हैं, उनके लिए प्रगती करपाना अत्यंत कष्ट प्रद है, देहधारियों के लिए उस शेत्र में प्रगती करपाना सदैव दुश्कर होता है, जो अपने सारे कारें को मुझ में अर्पित करके तथा अविचलित भाव से मेरी भक्ती करते हुए मेरी पूजा करते हैं, और अपने चित्तों को मुझ पर इस्थित करके नरंतर मेरा ध्यान करते हैं, उनके लिए हेपार्थ मैं जन्नम्रित्यु के सागर से शेगरू धार क और अपने सारी बुद्धी मुझ में लगाओ, इस प्रकार तुम निस्संदे मुझ में सदै वास करूगे। क्योंकि मेरे लिए कर्म करने से तुम पूर्ण अवस्था को प्राप्त होगे। क्योंकि ऐसे त्याग से मनुष्य को मना शांती प्राप्त हो सकती है। जो किसी से द्वेश नहीं करता लेकिन सभी जीवों का दयालु मित्र है जो अपने को स्वामी नहीं मानता और मित्या अहंकार से मुक्त है। जो सुक दुख में संभाव रहता है सहिष्णु हैं सदैव आत्म तुष्ट रहता है आत्म सैयमी हैं तथा जो निश्चय के साथ मुझ में मन तथा बुद्धी को इस्थिर करके भक्ती में लगा रहता है। ऐसा भक्त मुझे अत्यंत प्रिय है जिससे किसी को कष्ट नहीं पहुंसता तथा जो अन्य किसी के द्वारा विचलित नहीं किया जाता जो सुक दुख में भय तथा चिंटा में संभाव रखता है वह मुझे अत्यंत प्रिय है। मेरा ऐसा भक्त जो सामान्यकारे का लापों पर आशित नहीं है, जो शुद्ध है, दक्ष है, चिंता रहित है, समस्त कष्टों से रहित है और किसी फल के लिए प्रयत्न शील नहीं रहता, मुझे अतिशय प्रिये है, जो ना कभी हर्शित होता है, ना शोग करता है, जो ना त अत्यन्त प्रिये है, जो मिट्रों तता शत्रों के लिए समान है, जो मान तता अपमान, शीत तता गर्मी, सुख तता दुख, यश तता अपयश में सम्भाव रखता है, जो दूशित संगती से सदैव मुख्त रहता है, जो सदैव मौन और किसी भी वस्तु से संतुष्ट रहता है जो किसी प्रकार के घरबार की परवा नहीं करता जो ग्यान में दड़ है और जो भक्ति में सनलगन है ऐसा पुरुष मुझे अत्यंत प्रिय है जो इस भक्ति के अमर्पत कानुसरन करते हैं और जो मुझे ही अपना चरम लक्ष बना कर शद्धा सहित पूर्ण रुप पेन सनलगन रहते हैं वे भक्त मुझे अत्यधिक प्रिय हैं अध्यायते है प्रकृति, पुरुष तथा चेतना अर्जुन ने कहा हे क्रिश मैं प्रकृति एवं पुरुष, छेत्र एवं छेत्रग्य तथा ज्यान एवं ये के विशय में जानने काई छुख हूं श्री भगवान ने कहा, हे कुंति पुत्र यह शरीर छेत्र कहलाता है और इस शेत्र को जानने वाला छेत्र ग्या है हे भरतवन्शी तुम्हे ग्यात होना चाहिए कि मैं भी समस्त शरीरों में ग्याता भी हूँ और इस शरीर तथा इसके ग्याता को जान लेना ग्यान कहलाता है ऐसा मेरा मत है अब तुम मुझ से यह सबसंशेप में सुनो कि कर्म छेत्र क्या है यह किस प्रकार बना है इसमें क्या परिवर्तन होते हैं यह कहां से उत्पन होता है इस कर्म छेत्र को जानने वाला कौन है और उसके क्या प्रभाव है विभिन वैदी ग्रंथों में विभिन रिशियों ने कारे कलापों के छेत्र तथा उन कारे कलापों के ज्याता के ज्यान का वर्णन किया है। इसे विशेश रुप से विदान्त सूत्र में कारे कारण के समस्त तर्क समेत तस्तुत किया गया है। पंच महाभूत, अहंकार, बुद्धी, अव्यक्त, दसों इंद्रियां तथा मन, पांच इंद्रिय विशय, इच्छा, द्वेश, सुख, दुख, संघात, जीवन की लक्षन तथा ध्यर्य, इन सब को संख्षेप में कर्म का छेत्र तथा उसकी अंत्य क्रियाएं कहा जाता है विनम्रता, दंबहींता, अहिंसा, सहिश्नुता, सरल्ता, प्रामानि गुरु के पास जाना, पवित्रता, इस्थिर्ता, आत्मसयम, इंद्रिय त्रप्ती के विशयों का परित्याग, अहंकार का अभाव, जन्म, मृत्यु, प्रधावस्था तथा रोग के दोशों के अनु वस्थों की मम्ता से मुक्ती, अच्छी तता बुरी घटनाओं के प्रती संभाव, मेरे प्रती निरंतर अनन्य भक्ती, एकांते स्थान में रहने की इच्छा, जन्समु से विलगाव, आत्मसाक्षातकार की महत्ता को स्विकारना, तता परमसत्य की दाशनिक खोज, इन सब जो भी है, वह सब अज्ञान है, अब मैं तुम्हें गे के विशय में बतलाऊंगा, जिसे जानकर तुम नित्य ब्रह्म का आस्वादन कर सकोगे, यह ब्रह्म या आत्मा जो अनादी है और मेरे अधीन है, इस भौतिक जगत के कारे कारण से परेस्थित है, उनके हाथ, इस प्रकार परमात्मा सभी वस्तों में व्याप्त होकर अवस्थित है, परमात्मा समस्त इंद्रियों के मूल स्रोत हैं, फिर भी वे इंद्रियों से रहित हैं, वे समस्त जीवों के पालन करता होकर भी अनासक्त हैं, वे प्रकृति के गुणों से परे हैं, फिर भी वे प्रकृतिक प्रकृति के समस्त गुणों के स्वामी है परमसत्य जड़ तथा जंगम समस्त जीवों के बाहर तथा भीतर इस्थित हैं सूख्ष होने के कारण वे भावतिक इंद्रियों के द्वारा जानने या देखने से परे हैं यद्यपी वे अत्यंत दूर रहते हैं यद्यपी परमात्मा समस्त जीवों के मध्य विभाजित प्रतीत होता है लेकिन वे कभी भी विभाजित नहीं है वे एक रूप में इस्थित है यद्यपी वे प्रतेग जीव का पालन करता है लेकिन यह समझना चाहिए कि वे सबों का संघार करता है और सबों को जन्म देत वे समस्त प्रकाशमान वस्तूं के प्रकाश स्रोत हैं। वे भवते कंदकार से परे हैं और अगोचर हैं। वे ज्ञान हैं, गे हैं और ज्ञान के लक्ष हैं। वे सब के हिदय में स्थित हैं। इस प्रकार मैंने कर्म छेत्र, ज्यान तथा ये का संग्षेप में वर्णन किया है। इसे केवल मेरे भक्त ही पूरी तरह समझ सकते हैं और इस तरह मेरे स्वभाव को प्राप्त होते हैं। प्रकृती तथा जीवों को अनादी समझना चाहिए। उनके विकार तथा गुण प्रकृती जन्य हैं। प्रकृती समस्त भोतिक कारणों तथा कारियों की हेतु कही जाती है। और जीव इस संसार में विविद सुक दुख के भोग का कारण कहा जाता है। इस प्रकार जीव प्रकृती के तीनों गुणों का भोग करता हुआ प्रकृती में ही जीवन बिताता है। यह उस प्रकृती के साथ उसकी संगती के कारण है। इस तरह उसे उत्तम तथा अघम योनिया मिलती रहती हैं। तो भी इस शरीर में एक अन्य दिद्वे भोगता ह जो इश्वर है परमस्वामी है और साक्षी तथा अनुमती देने वाले के रूप में विद्यमान है और जो परमात्मा कहलाता है। अपने भीतर देखते हैं तो दूसे लोग ज्यान के अनुशीलन द्वारा और कुछ ऐसे हैं जो निश्काम कर्म योग द्वारा देखते हैं। यह जान लो कि चर तथा अचर जो भी तुम्हें सित्व में दीख रहा है वह कर्म छेत्र तथा छेत्र के ज्याता का संयोग मात्र है। जो परमात्मा को समस्त शरीरों में आत्मा के साथ देखता है और जो यह समस्ता है कि इस नश्वर शरीर के भीतर न तो आत्मा नहीं परमात्मा कभी भी विनश्ट होता है वही वास्तव में देखता है। जो व्यक्ति परमात्मा को सर्वत्र तथा प्रत्येक जीव में समान रूप से वर्तमान देखता है, वह अपने मन के द्वारा अपने आप को भरष्ट नहीं करता, इस प्रकार वह दिव्य गंतव्य को प्राप्त करता है, जो यह देखता है कि सारे कारे शरी द्वारा संपन्न किये जाते हैं जिसकी उत्पत्ति प्रकृति से हुई है और जो देखता है कि आत्मा कुछ भी नहीं करता वही यतार्त में देखता है जब विवेकवान व्यक्ति विभिन भावतिक शरीरों के कारण विभिन सरूमों को देखना बंद कर देता है और यह देखता है कि किस प्रकार से जीव सर्वत्र फैले हुए हैं, तो वे ब्रह्म बोध को प्राप्त होता है। शाश्वत द्रश्टी संपन्न लोग यह देख सकते हैं कि अभिनाशी आत्म दिव्व, शाश्वत तथा गुणों से अतीत है। हे अरजुन, भोतिक शरीर के साथ संपर्क होते हुए भी आत्म न तो कुछ करता है और न लिप्त होता है। उसी प्रकार शरीर के भीत रिस्थित एक आत्मा सारे शरीर को चेतना से प्रकाशित करता है। जो लोग ज्यान के चक्षों से शरीर तथा शरीर के ग्याता के अंतर को देखते हैं और भवबंधन से मुक्ति की विधी को भी जानते हैं, उन्हें परमलक्षे प्राप्त होता है। अध्याय चोध है प्रकृति के तीन गुण भगवान ने कहा, अब मैं तुम से समस्त ज्यानों में सरुश्रेष्ट इस परम ज्यान को पुने कहूंगा, जिसे जान लेने पर समस्त मुनियों ने परम सिध्धी प्राप्त की है। इस ज्यान में सिर होकर मनुष्य मेरी जैसी दिव्य प्रकृति को प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार इस्थित हो जाने पर वह न तो स्रश्टी के समय उत्पन होता है और न प्रलय के समय बिचलित होता है। हे भरत पुत्र ब्रह्म नामक समग्र भावतिक वस्तु जन्म का स्रोत है और मैं इसी ब्रह्म को गर्भस्त करता हूँ जिससे समस्त जीवों का जन्म संभव होता है। हे कुंति पुत्र तुम यह समझ लो कि समस्त प्रकार की जीव योनिया इस भावतिक प्रकरती में जन्म द्वारा संभव हैं और मैं उनका बीच प्रदाता पिता हूँ। भावतिक प्रकरती तीन गुणों से युक्त है। यह हैं सतो, रजो तथा तमो गुण। हे महा बाहु अर्जुन जब शाश्वत जीव प्रकरती के संसर्ग में आता है तो वह इन गुणों से बंद जाता है। हे निश्पाप सतो गुण अन्य गुणों की अपेक्षादिक शुद्ध होने के कारण प्रकाश्पदान करने वाला और मनुश्यों को सारे पाप कर्मों से मुक्त करने वाला है। जो लोग इस गुण में स्थित होते हैं वे सुख तथा ज्ञान के भाव से बंद जाते हैं। हे कुंति पुत्र रजो गुण की उत्पत्ती अतीमा कांग्शाओं तथा तुष्णाओं से होती हैं और इसी के कारण से यह देदारी जीव सकाम कर्मों से बंद जाता है। तथा नीम हैं जो बद जीव को बंदते हैं। हे भरत पुत्र सतोगुण मनुष्य को सुख से बंदता है, रजो गुण सकाम कर्म से बंदता है और तमोगुण मनुष्य के ज्ञान को ढखकर उसे पागल पन से बंदता है। हे भरत पुत्र, कभी कभी सतोगुन रजोगुन तथा तमोगुन को परास्त करके प्रधान बन जाता है, तो कभी रजोगुन सतोगुन तथा तमोगुनों को परास्त कर देता है, और कभी ऐसा होता है कि तमोगुन सतो तथा रजोगुनों को परास्त कर देता है, इस प्रकार श्रेश्टा के लिए निरंतर इस परदा चलती रहती है। सतोगुण की अभिव्यक्ति को तभी अनुभव किया जा सकता है जब शरीर के सारे द्वार ज्यान के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। पुत्र, अंधेरा, जड़ता, प्रमत्तता तथा मोह का प्राकट्य होता है। जब कोई सतोगुण में मरता है तो उसे महर्शियों के विशुद्ध उच्चतर लोकों की प्राप्ति होती है। जब कोई रजोगुण में मरता है तो वह सकाम कर्मियों के बीच में जन्म ग्रहन करता है और जब कोई तमोगुण में मरता है तो वह पश्योनी में जन्मधान करता है पुन्य कर्म का फल शुद्ध होता है और सात्विक कहलाता है लेकिन रजोगुण में संपन्न कर्म का फल दुख होता है और तमोगुण में किये गए कर्म मुर्कता में प्रतिफलित होते है सतोगुण से बासविक ज्यान उत्पन होता है, रजोगुण से लोभुत्पन होता है और तमोगुण से अज्यान, प्रमाद और महुत्पन होते हैं सतो गुणी व्यक्ति क्रम्षह उच लोकों को उपर जाते हैं, रजो गुणी इसी प्रत्वी लोक में रह जाते हैं और जो अत्यंत गरहित तमो गुण में सिथ हैं, वे नीचे नरक लोकों को जाते हैं। जब कोई अच्छी तरह जान लेता है कि समस्त कार्यों में प्रकर्ति के तीनों गुणों के अतरिक्त अन्य कोई करता नहीं हैं और जब वे परमेश्वर को जान लेता है, जो इन तीनों गुणों से परे हैं, तो वे मेरे दिव्य सुभाव को प्राप्त होता है। जब देहदहारी जीव भौतिक शरीर से संबध इन तीनों गुणों को लांगने में समर्थ होता है तो वह जन्म, मृत्यू, बुढ़ापा तथा उनके कश्टों से मुक्त हो सकता है और इसी जीवन में अमृत का भोग कर सकता है। अर्जुन ने पूछा, ये भगवान, जो इन तीनों गुणों से परे हैं, वह किल लक्षनों के द्वारा जाना जाता है, उसका आचरन कैसा होता है, और वह प्रकृति के गुणों को किस प्रकार लांगता है? भगवान ने कहा, ये पांडु पुत्र, जो प्रकाश आसकती तता मोह के उपस्तित होने पर, न तो उनसे घ्रणा करता है, और न लुप्त हो जाने पर उनकी इच्छा करता है, जो भौतिक गुणों की इन समस्त प्रतिक्रियाओं से निश्चल तता विचलित रहता है, और मिट्ती के ढेले, पद्थर एवं सुणिक के टुकडे को समान द्रश्टी से देखता है, जो अनुकूल तता प्रतिकूल के प्रति समान बना रहता है, जो धीर है और पशन्स तता बुराई, मान तता अपमान में समान भाव से रहता है, जो शत्रु तता मित्र के साथ समान व्यवहार करता है और जिसने सारे भौतिकार्ञ्रयों का परिप्याक कर दिया है ऐसे व्यक्ति को प्रकृति के गुणों से अतीत कहते हैं जो समस्त परिस्थितियों में अवचलित भाव से पूर्ण भक्ति में प्रव THIS होता है वह तुरंथी प्रकृतिक गुणों को लांग जाता है और इस प्रकार ब्रह्म के सर्थक पहुँच जाता है और मैं ही उस निराकार ब्रह्म का आश्रे हूँ जो अमर्त्य, अविनाशी तथा शाश्वत है और चरम सुक का स्वभाविक पद है अध्याए पंध्रे पुरुशोत्तम योग भगवान ने कहा, कहा जाता है कि एक शाश्वत अश्वत व्रक्ष है, जिसकी जड़ें तो उपर की और हैं और शाखाएं नीचे की और, तथा पत्यां वैदिक स्तोत्र हैं, जो इस व्रक्ष को जानता है वह वेदों का ज्याता है इस व्रक्ष की शाखाएं उपर तथा नीचे फैली हुई हैं और प्रक्षति के तीन गुणों द्वारा पोशित हैं, इसकी टहनिया इंद्रिय विशय हैं, इस व्रक्ष की जड़ें नीचे की और भी जाती हैं, जो मानव समाज के सकाम कर्मों से बन्धी हुई हैं इस व्रक्ष के वास्तविक सरूप का अनुभव इस जगत में नहीं किया जा सकता, कोई भी नहीं समझ सकता कि इसका आदी कहा हैं, अंत कहा हैं या इसका आधार कहा हैं, लेकिन मनुष्य को चाहिए कि इस द्रणमूल वाले व्रक्ष को विरक्ति के शस्त्र से काट गिराए तत्पश्चातु से ऐसे इस्थान की खोज करनी चाहिए जहां जाकर लोटना ना पड़े और जहां उस भगवान की शरण ग्रहन कर ली जाए जिस से अनादी काल से प्रतेक वस्तु का सूत्रपात तथा विस्तार होताया है जो जूटी प्रतिष्ठा मोह तता कुसंगती से मुक्त हैं जो शाश्वत तत्व को समस्ते हैं जिनोंने भवतिक काम को नश्ट कर दिया है जो सुख तता दुख के द्वंद से मुक्त हैं और जो मोहरईत होकर परम पुरुष के शरणागत होना जानते हैं वे उस शाश्वत राज्य को प्राप्त होते हैं वह मेरा परंधाम न तो सूर्य या चंद्र के द्वारा प्रकाशित होता है और ना अगनी या बिजली से जो लोग वहां पहुंच जाते हैं वे इस भोते जगत में फिर से लोट कर नहीं आते इस बद्ध जगत में सारे जीव मेरे शाश्वत अ एक शरीर से दूसरे में उसी तरह ले जाता है जिस तरह वायू सुगंदी को ले जाता है इस प्रकार वह एक शरीर धारन करता है और फिर इसे त्याक कर दूसरा शरीर धारन करता है इस प्रकार दूसरा इस्थूल शरीर धारन करके जीव विशेश प्रकार का कान, आख, जी प्रकृति के गुणों के अधीन वे किस तरह के शरीर का भोग करता है। प्रयत्न करके भी यह नहीं देख पाते की क्या हो रहा है। मैं प्रतेक जीव के हिदे में आतीन हूँ और मुझसे ही स्मृति यान तथा विस्मृति होती है। निसंदे मैं वेदांत का संक्रन करता तथा समस्त वेदों का जानने वाला हूँ। जीव दो प्रकार के हैं चुत तथा अच्चुत। भोती जगत में प्रतेक जीव चुत होता है और आध्यात्मी जगत में प्रतेक जीव अच्चुत कहलाता है। इन दोनों के अत्रिक्त एक परमपुरुष परमात्मा हैं जो साक्षात अविनाशी भगवान हैं और जो तीनों लोकों में प्रवेश करके उनका पालन कर रहा है। चुकि मैं क्षर तथा अक्षर दोनों के परे हूँ और चुकि मैं सरुश्रेष्ठ हूँ अत्यव मैं इस जगत में तथा वेदों में परमपुरुष के रूप में विख्यात हूँ जो कोई भी मुझे संश रहित होकर पुरुष उत्तम भगवान के रूप में जानता है व इसे मैंने अब प्रकट किया है जो कोई से समस्ता है वह बुद्धिमान हो जाएगा और उसके प्रयास पूर्ण होंगे अध्याय सोले दैवी तथा आसुरी सभाव भगवान ने कहा थे भरत पुत्र, निर्भयता, आत्म शुद्धी, आध्यात्मि ज्यान का नुशीलन, दान, आत्म सैयम, यज्य परायनता, वेदाध्यन, तपस्या, सरलता, पहिंसा, सत्यता, क्रोध विहींता, त्याग, शांती, छिद्रान मेशन में रूची, समस्त पर करुणा, लोब विहींता, भद्रता, लज्जा, संकल्व, तेज, शमा, धैर, पवित्रता, ईश्या तथा सम्मान के विलाशा से मुक्ती, ये सारे दिव्य गुण हैं, जो दैवी प्रकृती से संपन्न देवतुल्य पुरुषों में पाय जाते हैं, ये प्रता पुत्र दंग, दर्प, अभिमान, प्रोज, खठोर्ता, तथा ज्यान की आसुरी सभाव वालों के गुण हैं, दिव्य गुण मोक्ष के लिए नुकूल हैं, और आसुरी गुण बंधन दिलाने के लिए हैं, हे पांडु पुत्र, तुम चिंता मत करो, क्योंकि तुम दैवी गुण सयुक्त होकर जन्मे हो, हे प्रथा पुत्र, इस संसार में सरजित प्राणी दो प्रकार के हैं, दैवी तथा आसुरी, मैं पहले ही विस्तार से तुम्हें दैवी गुण बतला चुका हूँ, अब मुझसे आसुरी गुणों के विशय में सुनो, जो आसुरी हैं, वे यह नह जानते कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, उनमें न तो पवित्रता, न उचित आचरण और नहीं सत्य पाया जाता है, वे कहते हैं कि यह जगत मिठ्या है, इसका कोई आधार नहीं है, और इसका नियमन किसी इश्वर द्वारा नहीं होता, उनका कहना है कि य आमेच्छा से उत्पन होता है और काम के अत्रिक कोई अन्यकारण नहीं है ऐसे निश्कर्षों का अनुगमन करते हुए आसुरी लोग जिन्होंने आत्मज्ञान खो दिया है और जो बुद्धी हीन है ऐसे नुपयोगी एवं भयावयकार्यों में प्रवत्त होते हैं जो संसा का विनाश करने के लिए होता है कभी ना संतुष्ट होने वाले काम का आश्रे लेकर तथा गर्व के मद एवं मिथ्य प्रतिष्ठा में डूबे हुए आसुरी लोग इस तरह मोग्रस्त होकर सदैव शनभंगुर वस्तों के द्वारा अपविस्त्र कर्म का व्रत लिये रहत वे लाखों इच्छाओं के जाल में बंद कर तथा काम और क्रोध में लीन होकर इंद्य त्रप्ति के लिए वैद्धं से धन संग्रह करते हैं आसुरी व्यक्ति सोचता है आज मेरे पास इतना धन है और अपनी योजनाव से मैं और अधिक धन कमाऊंगा इस समय मेरे पास इतना है किन्तु भविष्य में ये बढ़कर और अधिक हो जाएगा वह मेरा शत्रु है और मैंने उसे मार दिया है और मेरे अन्य शत्रु भी मार दिये जाएंगे मैं सभी वस्तों का स्वामी हूँ, मैं भोगता हूँ, मैं सिद्ध शक्ति मान तथा सुखी हूँ मैं सबसे धनी व्यक्ति हूँ और मेरे आसपास मेरे कुलीन संबंदी है कोई अन्य मेरे समान शक्ति मान तता सुखी नहीं है मैं यग्य करूँगा, दान दूँगा और इस तरह आनंद मनाऊंगा इस प्रकार ऐसे व्यक्ति अज्यानवश मोह ग्रस्त होते रहते हैं इस प्रकार अनेक चिंताओं से उद्धिग्न होकर तता मोहजाल में बंद कर वे इंद्रिय भोग में अत्यदिकासक्त हो जाते हैं और नरक में गिरते हैं अपने को श्रेष्ट मानने वाले तता सदैव घमंड करने वाले संपत्ति तता मित्य प्रतिष्ठ से मोहगरस्त लोग किसी विदिविधान का पालन ना करते हुए कभी कभी नाम मात्र के लिए बड़े ही गर्व के साथ यग्य करते हैं मिध्याहंकार, बल, दर्प, काम तता क्रोज से मोहित होकर आसुरी व्यक्ति अपने शरीर में ततान्यों के शरीर में सित्भगवान से इश्या और वास्तविक धर्म की निंदा करने लगते हैं जो लोग इरिशालू तता क्रूर हैं और नराधम हैं उन्हें मैं निरंतर विभिन आसुरी योनियों में भवसागर में डालता रहता हूँ हे कुंति पुत्र ऐसे व्यक्ति आसुरी योनि में बारंबार जन्म ग्रहन करते हुए कभी भी मुझ तक पहुच नहीं पाते वे धीरे धीरे अत्यंत अधम गती को प्राप्त होते हैं इस नरक के तीन द्वार हैं काम, क्रोध तथा लोग प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति को चाहिए की इने त्याग दे क्योंकि इनसे आत्मा का पतन होता है हे कुंति पुत्र जो व्यक्ति इन तीनो नरक द्वारों से बच पाता है वे आत्म साक्षातकार के लिए कल्यान कारी कारे करता है और इस प्रकार क्रम्ष है परमगती को प्राप्त होता है जो शाक्तों के आदेशों की अभेलना करता है और मन माने धंग से कारे करता है उसे न तो सिथी न सुप नहीं परमगती की प्राप्ती हो पाती है अतेव मनुष्य को यह जानना चाहिए कि शास्त्रों के विधान के नुसार क्या कर्तब्य है और क्या अकर्तब्य है उसे ऐसे विधी विधानों को जानकर कर्म करना चाहिए जिससे वे क्रम्ष है उपर उठ सके अध्याय सत्रे शद्धा के विभाग अर्जुन ने कहा ये क्रिष्ण जो लोग शास्त्र के नियमों का पालन न करके अपनी कल्पना के नुसार पूजा करते हैं उनकी स्थिती कौन सी है वे सतोगुणी है रजोगुणी है या तमोगुणी भगवान ने कहा देहदारी जीव द्वारा अर्जित गुणों के नुसार उसकी शद्धा तीन प्रकार की हो सकती है सतोगुणी, रजोगुणी, अथवा तमोगुणी अब इसके विशय में मुझ से सुनो हे भरत पुत्र, विभिन गुणों के अंतरगत अपने अस्थित्व के अनुसार मनुष्य एक विशेश प्रकार की शद्धा विक्सित करता है अपने द्वारा अर्जित गुण के अनुसार ही जीव को विशेश शद्धा से युक्त कहा जाता है सतोगुणी व्यक्ती देवताओं को पूछते हैं, रजोगुणी यक्षों वे राक्षसों की पुजा करते हैं और तमोगुणी व्यक्ती भूत प्रेतों को पूछते हैं जो लोग दंब तता अहंकार से विभूत होकर शास्त विर्द कठोर तपस्या और वृत करते हैं, जो काम तता आसकती द्वारा प्रेरित होते हैं, जो मूर्ख हैं, तता जो शरीर के भौतिक तत्वों को, तता शरीर के भीतर इसित परमात्मा को कष्ट पहुँचाते हैं, वे असुर कहे जाते हैं, यहां तक की प्रत्येक व्यक्ति जो भोजन पसंद करता है, वह भी प्रकरती के गुणों के नुसार तीन प्रकार का होता है, यही बात यग्यक, तपस्या, तथा दान के लिए भी सकते हैं, अब उनके भेदों के विशय में सुनो, जो भोजन सात्वि व्यक्तियों को प्रिय होता है, वह आयु बढ़ाने वाला, जीवन को शुद्ध करने वाला, तथा बल, स्वास्त, सुख तथा तृत्तिप्रदान करने वाला होता है, अध्यदिक्स्त, खठें, नमकीन, गरम, चटपटें, शुषक तथा जलन उतपन करने वाले भोजन जोजी तेवं सड़ा जूठा तथा अस्प्रश वस्तुओं से युक्त भोजन उन लोगों को प्रिय होता है जो तामसी होते हैं। यग्यों में वही यग्य सात्विक होता है जो शास्त्र के निर्देश अनुसार कर्तव्य समझ कर उन लोगों के द्वारा किया जाता है जो फल की इच्छा नहीं करते। लेकिन हे भर्त शेष्ट जो यग्य किसी भोतिक लाव के लिए या गर्ववश किया जाता है उसे तुम राजसी जानों जो यग्य शास्त्र के निर्देशों की अवहिलना करके प्रसाद वित्रण किये बिना वैदिक मंत्रों का उच्चारण किये बिना पुरोहितों को दक्षिना दिये बिना तथा शध्धा के बिना संपन किया जाता है वह तामसी माना जाता है परमेश्वर, ब्रामनों, गुरु, मातापिता जैसे गुरुजनों की पूजा करना तथा पवित्रता, सरल्ता, ब्रमचर्य और अहिंसाही शारिरिक तपस्या है। की इच्छा न करने वाले तथा केवल परमेश्वर में प्रवृत्य मनुष्य द्वारा, जिव्य शद्धा से संपन्न यह तीन प्रकार की तपस्या, सात्रित तपस्या कहलाती है। जो तपस्या दंब पूर्वक तथा सम्मान, सत्कार एवं पूजा कराने के लिए संपन्न की जाती है वह राजसी कहलाती है। यह ना तो इस्थाई होती है ना शाश्वत, मूर्टावश, आत्मुत्पिणन के लिए या अन्योग को विनश्ट करने या हानी पहुचाने के लिए जो तपस्या की जाती है वह तामसी कहलाती है। जो दान करतव्य समझ कर किसी प्रत्युपकार की आशा के बिना समुचित काल तथा इस्थान में और योग्य व्यक्ति को दिया जाता है वह सात्विक माना जाता है। स्रश्टी के आदिकाल से ओम तत्सत ये तीन शब्द पर ब्रह्म को सूचित करने के लिए प्रयुक्त किये जाते रहे हैं। मनुष्य को चाहिए कि कर्मपल की इच्छा किये बिना विविद प्रकार की यग्य तप तथा दान को तत्षब्द कहकर संपन करे। ऐसी दिव्य क्रियाओं का उदेश्य भव बंधन से मुक्त होना है। परम सत्य भक्ति में यग्य का लक्ष है और उसे सत्षब्द से अभिहित किया जाता है। हे प्रथापुत्र ऐसे यग्य का संपन करता भी सत्थ कहलाता है, जिस प्रकार यग्य तप तथा दान के सारे कर्म भी जो परमपुरुष को प्रसंद करने के लिए संपन किये जाते हैं सत्थ हैं। हे पार्थ शद्धा के बिना यग्य, दान या तब के रूप में जो भी किया जाता है वह नश्वर है, वह असत कहलाता है और इस जन्म तथा अगले जन्म दोनों में ही व्यर्थ जाता है। अध्याय अठारे, उपसहार, सन्यास की सिध्धी, अर्जुन ने कहा, हे महाबाहु, मैं त्याग का उद्देश्य जानने का इच्छुक हूँ, और हे केशिनिशुदन, हे रिशिकेश, मैं त्याग मैं जीवन का भी उद्देश्य जानना चाहता हूँ। भगवान ने कहा, भावतिक इच्छा पर आधारित कर्मों के परित्याग को विद्दवान लोग सन्यास कहते हैं, और समस्त कर्मों के फलत्याग को बुद्धिमान लोग त्याग कहते हैं। कुछ विद्वान घोशित करते हैं कि समस्त प्रकार के सकाम कर्मों को दोश पूर्ण समझ कर त्याग देना चाहिए, किन्तु अन्य विद्वान मानते हैं कि यग्य, दान तथा तपस्या के कर्मों को कभी नहीं त्यागना चाहिए। हे भरत शेष्ट, अब त्याग के विशय में मेरा निर्णे सुनो। हे नर्शारदूल, शास्त्रों में त्याग तीन तरह का बताया गया है। यग्य, दान तथा तपस्या के कर्मों का कभी परित्याग नहीं करना चाहिए, उन्हें अवश्य संपन्न करना चाहिए। निस्तंदे यग्य, दान तथा तपस्या महात्माओं को भी शुद्ध बनाते हैं। इन सारे कारें को किसी प्रकार किया सक्ति या फल की आशा के बिना संपन्न करना चाहिए। ये प्रथा पुत्र इन्हें कर्तव्य मान कर संपन्न किया जाना चाहिए। यही मेरा अंतिम्म निर्दिष्ट कर्तव्यों को कभी नहीं त्यागना चाहिए। यदि कोई महुवश अपने नियत कर्मों का परित्याग कर देता है तो ऐसे त्याग को तामसी कहा जाता है। जो व्यक्ति नियत कर्मों को कष्ट प्रत समझ कर या शारेरिक प्लेश के भई से त्याग देता ह उसके लिए कहा जाता है कि उसने यह त्याग रजोगुन में किया है। ऐसा करने से कभी त्याग का उच्छ फल प्राप्त नहीं होता। उसके विशय में कोई संशय नहीं रखता। निसंदे किसी भी देहदारी प्राणी के लिए समस्त कर्मों का परित्याग करताना संभव है। लेकिन जो कर्म फल का परित्याग करता है वह वास्तम में त्यागी कहलाता है। जो त्यागी नहीं हैं उसके लिए इच्छित, तथा मिश्रित ये तीन प्रकार के कर्म फल मृत्यू के बाद मिलते हैं लेकिन जो सन्याती है उन्हें ऐसे फल का सुक दुक नहीं भोगना पड़ता। हे महा बाहु अर्जुन वेदान्त के नुसार समस्त कर्म की पूर्ती के लिए पांच कारण है। अब तुम इन्हे मु पूर्षय अपने शरीर, मन या वानी से जो भी उचित या अनुचित कर्म करता है वह इन पांच कारणों के फल सुरूप होता है। अपने आपको ही एक मात्र करता मानता है वह निश्चे ही बहुत बुद्धिमान नहीं होता और वस्तुओं को सही रूप में नहीं देख सक जो मिध्य अहंकार से प्रेरित नहीं है, जिसकी बुद्धी बंधी नहीं है वह इस संसार में मनुष्यों को मारता हुआ भी नहीं मारता नहीं वह अपने कर्मों से बंधा होता है। ग्यान, गे, तथा ग्याता ये तीनों कर्म को प्रेर्णा देने वाले कारण हैं। इंद तीन भेद हैं, अब तुम मुझ से इने सँनो। जिस ज्ञान से अनंत रूपों में विभक्त सारे जीवों में एकी अविभक्त आध्यातनीक प्रकृती देखी जाती है, उसे ही तुम सात्विक जानो। जिस ग्यान से कोई मनुष्य विभिन शरीरों में भिन भिन प्रकार का जीव देखता है उसे तुम राजसी जानो और वह ग्यान जिससे मनुष्य किसी एक प्रकार के कारे को जो अतिप तुछ है सब कुछ मान कर सत्य को जाने बिना उसमें लिप्त रहता है तामसी कहा जाता है जो कर्म नियमित है और जो आसकती, राग या द्वेस से रहित कर्मफल की चाहा के बिना किया जाता है वह सात्विक कहलाता है लेकिन जो कार्य अपनी इच्छा पूर्ती के निमित प्रयास पूर्वक एवं मित्य अहंकार के भाव से किया जाता है वह रजोगुणी कहा जाता है जो कर्म मोहवश शास्त्रिया आदेशों की अवहेलना करके तथा भावी बंधन की परवा किये बिना या हिंसा अत्वा अन्यों को दुख पहुँचाने के लिए किया जाता है वह तामसी कहलाता है जो व्यक्ति भौति गुरों के संसर्ग के बिना अहंकार रहित संकल्प तथा उस्सापूर्वक अपना कर्म करता है और सफलता अथ्वा सफलता में अविचलित रहता है वह सात्वे कर्णा कहलाता है जो करता कर्म तथा कर्म फल के प्रतियासक्त होकर फलों का भोग करना चाहता है तथा जो लोभी, सदैवी शालू, अपवित्र और सुख दुख से विचलित होने वाला है वह राजसी कहा जाता है जो करता सदा शास्त्रों के आदेशों के विरुद्ध कारे करता रहता है जो भौतिकवादी, हठी, कपटी तथा आन्यों का अपमान करने में पटू है तथा जो आलसी, सदैव खिन, तथा काम करने में दीर्ग सूत्री है वह तमोगुणी कहलाता है हे धनन्जय, अब मैं प्रकृती के तीन गुणों के अनुसार, तुमें विभिन में प्रकार की बुद्धी तथा धृती के विशय में विस्तार से बताऊंगा, तुम इसे सुनो हे प्रथा पुत्र, वह बुद्धी सतोगुणी है, जिसके द्वारा मनुश्य है जानता है कि क्या करणिये हैं और क्या नहीं है, किस से डरना चाहिए और किस से नहीं, क्या बांधने वाला है और क्या मुक्ती देने वाला है हे प्रथा पुत्र, जो बुद्धी धर्म तता अधर्म, करणिये तता करणिये कर्म में भेद नहीं कर पाती, वह राजसी है, जो बुद्धी मोह तता हंकार के वशिभूत होकर, अधर्म को धर्म और धर्म को अधर्म मानती है, और सदै विपरीदिशा में प्रयत्न करती है हे पार्थ वह तामसी है हे प्रथा पुत्र जो अटूठ है जिसे योगा भ्यास द्वारा चल रहे कर धारण किया जाता है और जो इस प्रकार मन, प्राण तता इंद्रियों के कारे कलापों को वश में रखती है वह दृती सात्विक है लेकिन हे अर्जुन जिस धृती से मनुष्य धर्म, अर्थ तता काम के फलों में लिप्त बना रहता है वह दाजसी है हे पार्थ जो धृती स्वप्न, भय, शोक, विशात तता मोह के परे नहीं जाती ऐसी दुरबुद्धी पूर्ण धृती तामसी है हे भरत शेष्ट, अब मुझसे तीन प्रकार के सुखों के विशय में सुनो जिनके द्वारा बद्द जी भोग करता है और जिसके द्वारा कभी-कभी दुखों का अंत हो जाता है जो प्रारंब में विश जैसा लगता है लेकिन अंत में अम्रित के समान है और जो मनुष्य में आत्म साक्षादकार जगाता है वह सात्विक सुख कहलाता है जो सुख इंद्रियों द्वारा उनके विशयों के संसर्ख से प्राप्त होता है और जो प्रारंब में अम्रित तुल्य तथा अंत में विश तुल्य लगता है वह रजोगुनी कहलाता है तथा जो सुख आत्म साक्षादकार के प्रतियंधा है जो प्रारम से लेकर अंत तक महुकारक है और जो निद्रा आलक से तथा मोह से उत्पन होता है वह तामसी कहलाता है इस लोक में, स्वर्ग लोकों में या देवताओं के मध्य में कोई भी ऐसा व्यक्ति विद्यमान नहीं है जो प्रकर्ति के तीन गुणों से मुक्त हो हे परंतप, ब्रामनों, शत्रियों, वैश्यों तथा शूद्रों में प्रकर्ति के गुणों के अनिसार उनके सभाव द्वारा उत्पन्गुणों के द्वारा भेद किया जाता है शांति प्रियता, आत्मसयम, तपस्या, पवित्रता, सहीश्नुता, सत्यनिष्ठा, ज्यान, विज्ञान, तथा धार्मिक्ता ये सारे सभाविक गुण हैं, जिनके द्वारा ब्रामिन कर्म करते हैं। वीर्ता, शक्ती, संकल्प, दक्षता, युद्ध मिध्हर्य, उदार्ता तथा नेत्रत्व, ये शत्रियों के सभाविक गुण हैं। प्रशी करना, गुरक्षा, तथा व्यापार, वैश्यों के अब तुम उससे सुनो कि यह किस प्रकार किया जा सकता है। जो सभी प्राणियों का उद्गम है और सर्वव्यापी है, उस भगवान की उपासना करके मनुष्य अपना कर्म करते हुए पूर्णता प्राप्त कर सकता है। अपने वृत्ती परकार को करना, चाहे वे कितना ही तुटि पून धंग से क्यों न किया जाए, अन्य किसी के कारे को स्विकार करने और अच्छी प्रकार करने के अपेक्षा अधिक श्रेष्ट है। अपने स्वभाव के अनुसार निर्दिष्ट कर्म कभी भी पाप से प्रभ कर्म को भले ही वे दोशपूर्ण क्यों नहों, कभी त्यागे नहीं। जो आत्म संयमी तथा अना सक्त है, एवं जो समस्त भोतिक भोगों की परवा नहीं करता, वे सन्यास के अभ्यात्वारा कर्म फल से मुक्ति की सर्वोच सिद्ध वस्ता प्राप्त कर सकता है। में तुम से वर्णन करूँगा, उसे तुम जानो। अपनी बुद्धी से शुद्ध होकर, तथा धहरे पुर्वक मन को वश्मे करते हुए, इंद्रे त्रत्ति के विशयों का त्याग कर, राग तथा द्वेश से मुक्त होकर, जो व्यक्ति एकांते सान में वास करता है, ज मिथ्या गर्व, काम, क्रोज, तथा भोतिक वश्मे के संग्रह से मुक्त है, जो मिथ्या स्वामित्व की भावना से रहित, तथा शान्त है, वह निश्च ही आत्म साक्षात कार के पद को प्राप्त होता है। इस प्रकार जो दिव्य पदपर सिथ है वह तुरंट पर ब्रह्म कानुभव करता है और पूर्ण तया प्रतन हो जाता है वह ना तो कभी शोक करता है ना किसी वस्तु की कामना करता है वह प्रतेग जीव पर संभाव रखता है उस अवस्था में वह मेरी शुद्ध भक्ति को प्राप्त करता है केवल भक्ति से मुझ भगवान को यसा रूप में जाना जा सकता है जब मनुश्य ऐसी भक्ति से मेरे पूर्ण भावनम्रत में होता है तो वह वैकुंठ जगत में प्रवेश कर सकता है मेरा शुद्ध भक्त मेरे संडक्षन में समस्त प्रकार के कार्यों म सननगन रहकर भी मेरी कृपा से नित्य तता विनाशी धाम को प्राप्त होता है। सारे कारें के लिए मुझ पर निर्बर रहो और मेरे संदक्षन में सदा कर्म करो। ऐसी भक्ती में मेरे प्रति पूर्ट्या सचेत रहो। यदि तुम मुझ से भावना भावित होगे, तो मेरी कृपा से तुम बद्ध जीवन के सारे अवरोधों को लांग जाओगे, लेकिन यदि तुम मित्य अंकारवश ऐसी चेतना में कर्म नहीं करोगे और मेरी बात नहीं सुनोगे, तो तुम विनश्ट हो जाओगे। यदि तुम मेरे निर्देश अनुसार कर्म नहीं करते और युद्ध में प्रवरत नहीं होते हो, तो तुम कुमार पर जाओगे, तुम्हें अपने सुभावश युद्ध में लगना होगा। इस समय तुम महोवश मेरे निर्देश अनुसार कर्म करने से मना कर रहे हो, ले आतिक शक्ति से निर्मित यंत्र में सवार की भाती बैठे समस्त जीवों को अपनी माया से घुमा रहे हैं। जो सरवादिक गुहिय ज्यान हैं बता रहा हूं इसे अपने हित के लिए सुनो। यह गुहिय ज्यान उनको कभी भी ना बताया जाए जो ना तो सयमी हैं ना एक निष्ट ना भक्ति में रत हैं नहीं उसे जो मुझे द्वेश करता है। जो व्यक्ति भक्तों को यह परम रहस्य बताता है वह शुद्ध भक्ति को प्राप्त करेगा और अंत में वह मेरे पास वापिस आएगा। इस संसार में उसकी अपेक्षा कोई अन्य सेवक न तो मुझे अधिक प्रिय है और ना कभी होगा। और मैं घोशित करता हूं कि जो हमारे इस पवित्र समवाद का ध्यन करता है वह अपनी बुद्धी से मेरी पूजा करता है। और जो शद्ध समेत तथा द्वेश रहित होकर इसे सुनता है वह सारे पापों से मुक्त हो जाता है और उन शुभ लोकों को प्राप्त होता है जहां पुन्यात्माएं निवास करती है। हे प्रथा पुत्र हे धननजय क्या तुमने इसे एक आगरे चित्त होकर सुना और क्या अब तुम्हारा ज्यान तथा मोह दूर हो गया है। अर्जुन ने कहा हे क्रिश्म हे अच्युत अब मेरा मोह दूर हो गया आपके अनुग्रह से मुझे मेरी स्वराण शक्ती वापिस मिल गई अब मैं संशरहित सता द्रण हूँ और आपके आदेश अनुसार कर्म करने के लिए उद्दित हूँ। संशे ने कहा इस प्रकार मैंने क्रिश्म तसा अर्जुन इन दोनों महापुर्शों की वारता सुनी और यह संदेश इतना अद्बुध है कि मेरे शरीर में रोमांच हो रहा है। आस्की क्रपा से मैंने ये पर्म गुए बातेм साक्षात योगेश्वर क्रिश्ण के मुख से अर्जुन के पृति कही जाती हुई सुनी। हे राजन जब मैं कृष्ण तथा अर्जुन के मध्य हुई इस आश्चरे जनक तथा पवित्र वारता का बारंबार इस्मरन करता हूँ तो प्रतिक्षन अहलाज से गदगद हो उड़ता हूँ हे राजन भगवान कृष्ण के अदबुद रूप कर स्मरन करते ही मैं अधिकादिक आश्चरे चकित होता हूँ और पुना पुना हर्शित होता हूँ जहां योगेश्वर कृष्ण है और जहां परमधनुधर अर्जुन है वहीं ऐश्वर्य विजय अलवकिक शक्ति तथा न हरे खुष्ण हरे खुष्ण कृष्ण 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 हरे खुष्ण हरे खुष्ण हरे राम हरे राम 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 हरे खुष्ण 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 हरे खु झाल झाल